श्री मद भागवत गीता पर्थम अध्याए अर्जुन विशादियोग पर्थम अध्याए द्रेतराष्ट बोले हे संजय धर्म भुमी कुरुछेत्र में एकत्रित युद्ध की इच्छावाले मेरे और पांडू के पुत्रों ने क्या किया संजय बोले उस समय राजा दुर्योधन ने व्यू रचना युक्त पांडवों की सेना को देखकर और दुरोनाचार के पास जाकर यह वचन कहा हे आचारी आपके बुद्धिमान शिष्ष दुरुपत पुत्र दृष्ट द्यूमद्वारा व्यूकार खरी की वी पांडू पुत्रों की बड़ी भारी सेना को देखिए इस सेना में बरे-बरे धनुषवाले तथा युद्मे भीम और अर्जुन के समान शूरबीर सात्तीक और विराट तथा महारती राजा दुरुपत दृष्ट केतु और चेकीतान तथा बलवान काशी राज पुरुजीत कुंती भोज और मनुष्यों में शृष्ट शैव्य प्राकर्मी, युद्धा मन्यु तथा बलवान, उत्य मौजा, सुभद्रा पुत्र अभी मन्यु एवं दृपती के पांचों पुत्र ये सभी महारती हैं। पुत्र भुरिश रवा और भी मेरे लिए जीवन की आशा त्याग देने वाले बहुत से शूरबीर, अनेक प्रकार के शास्त्रास्त्रों से सुसजित और सब के सभ युद्ध में चतुर हैं। भिश्म पितामा द्वारा रचित हमारी वह सेना सब प्रकार से अजय है। रक्षित और भीम द्वारा रक्षित इन लोगों की यह सेना जीतने में सुगम हैं। इसलिए सब मोर्चों पर अपनी अपनी जगा इस्तिर रहते वे आप लोग सभी नी संदे भिस्म पितामा की ही सब और से रक्षा करें। कौरवों में ब्रिध बरे प्रतापी पितामा भिस्म ने उस दुर्योधन के हिदय में हर्श उत्पन करते वे उच्च स्वर से सिंग की दरा के समार गरज कर शंक बजाया। इसके पश्चा संक और नगारे तथा ढोल मृदंग और नरसिंगे आदी बाजे एक साथी बज उठें। उनका वो शब्द बरा भेंकर हुआ। इसके अनंतर सफेद घोरों से युक्त उत्तम रत में बैठे हुए श्री कृष्ण महाराज और अर्जुन ने भी अलोकिक संक बजाया। श्रिष्ट धनुषवाले, काशी राज और महारती शिखंडी एवं द्रिष्ट द्यूम तथा राजा विराट और अजय सात्तिक, राजा द्रूपत एवं द्रोपती के पांचों पुत्र और बड़ी भुजावाले सुभद्रा पुत्र अभिमन्यू इन सभी ने हे राजन सब और से अलग-अलग शंक बजाये और उस भयानक शब्द ने आकाश और पृत्वी को भी गुन जाते वे द्रितराष्ट के अर्थात आपके पक्षवालों के हिर्दय विदेर्ण कर दिये हे राजन इसके बाद कपी ध्वज अर्जुन ने मोर्चा बांध कर डटे वे द्रितराष्ट संबंधियों को देखकर उस शस्त्र चलाने की तयारी के समय धनुष उठाकर हिरिशी केस श्री भगवान माहराज से यह वचन कहा है अच्चित मेरे रत को दोनों सेनों के बीच में खड़ा कीजिये और जब तक की मैं युद्ध छेतर में डटे वे युद्ध के अभिलाशी इन विपक्षी युद्धाओं को भली भाती देख लूँ कि इस युद्ध रूप व्यापार में मुझे किनकिन के साथ युद्ध करना योग्य है तब तक उसे खरा रखिए दुर बुद्धी इस प्रकार कहे वे माहराज श्री कृष्ण चंद्र ने दोनों सेनाओं के बीच में भिश्म और दुरोनाचारी के सामने तथा संपूर्ण सेनाओं के सामने उत्तम रत को खड़ा करके इस प्रकार कहा कि हे पार्थ युद्ध के लिए जुटे वे इन कौड़वों को देख इसके बाद प्रिथा पुत्र अर्जुन ने उन दोनों ही सेनाओं में इस्थित्ताओं, चाचाओं, दादों, परदादों को, गुरुओं को, मामाओं को, भायों को, पुत्रों को, पौत्रों को, तथा मित्रों को, ससूरों को और सुहिर्दों को भी देखा उन उपस्तित संपोन बंधूँ को देख कर वे कुंती पुत्र अत्यन करुना से युक्त होकर शोग करते हुए यह वचन बोले अर्जुन बोले देख रहा हूँ तथा युद्ध में सोजन समुदाय को मार कर कल्यान भी नहीं देखता है यह वासुदेब मैं न तो विजय चाहता हूँ और न राज्य तथा सुखों को ही यह गोविंद हमें ऐसे राज्य से क्या प्रयोजन है अत्वा ऐसे भोगों से और जीवन से भी क्या हमें जिन के लिए राज्य भोग और सुखादी अभिष्ठ है वे ही यह सब धन और जीवन की अलाशाओं को त्याक कर युद्ध में खड़े हैं गुरुजन, ताव, चाचे, लर्के और उसी प्रकार दादे, मामे, ससूर, पौत्र, साले तथा और भी संबंधी लोग हैं है मदुश्यूतन, मुझे मारने पर भी अत्वा तीनों लोगों के राज्य के लिए भी मैं इन सब को मारना नहीं चाहता, फिर पृत्वी के लिए तो कहना ही क्या है, हे जनार्दन, धृतराष्ट के पुत्रों को मार कर हमें क्या प्रसंता होगी, इन अताताईयों को मार कर त यद्यपी लोग से ब्रष्ट चित हुए ये लोग कुल के नाश से उत्पन दोशों को और मित्रों से विरोध करने में पाप को नहीं देखते, तो भी हे जनार्दन, कुल के नाश से उत्पन दोशों को जानने वाले हम लोगों को इस पाप से हटने के लिए क्यों नहीं वि सुदेव पाप के अधिक बढ़ जाने से कुल की इस्त्रियां अत्यंत दूशित हो जाती है और हे वार्ष नए इस्त्रियों के दूशित हो जाने पर वर्ण शंकर उत्पन्य होता है वर्ण शंकर कुल घातियों को और कुल को नरक में ले जाने के लिए होता है लुप्त हुई पेंड और जल की क्रिया वाले अर्थात शाद और तरपन से वन्चित इसके पितर लोक भी अदो गती को प्राप्त होते हैं इन वन्चंकर कारक दोशों से कुल घातियों के सनातन कुल धर्म और जाती धर्म नश्ट हो जाते हैं यह जनारदर जिनका कुल धर्म नश्ट हो गया है ऐसे मनुश्यों का अनिश्चित काल तक नरक में बास होता है ऐसा हम सुनते आए हैं हाँ शोक हम लोग बुधिमान होकर भी महान पाप करने को तयार हो गये हैं जो राजी और सुक के लोब से स्वजनों को मारने के लिए उद्दत हो गये हैं यदि मुच शस्त्र रहित एवं सामना न करने वाले को शस्त्र हाथ में लिये विद्रित राष्ट के पुत्र रन में मार डाले तो वो मरना भी मेरे लिए अधिक कल्यान कारक होगा संजय बोले रन भूमी में शोक से उद्दिग्न मन वाले अरजुन इस प्रकार कहकर बान सहित धनुष को त्याग कर रत के पिछले भाग में बैठ गए श्री मद भागवत गीता दितियो अध्याय सांक योग दितियो अध्याय संजय बोले उस प्रकार करुना से व्याप्त और अशुओं से पूर्ण तथा व्याकुल नित्रों वाले शोक युक्त उस अरजुन के प्रती भगवान मदुशूदन ने यह वचन कहा श्री भगवान बोले हे अरजुन तुझे इस असमाय में यह मोख किस हे तु से प्राप्त हुआ क्योंकि ना तो यह श्रिष्ट पूरुशों द्वारा आचरित है ना स्वर्ग को देने वाला है और ना कृति को देने वाला है इसलिए हे अरजुन नपुनसक्ता को मत प्रा जामा और दुरोनाचारी के विरुध लरूंगा क्योंकि यह अरिशूदन वे दोनों ही पूजिनिये हैं इसलिए इन महानु भाव गुरु जनों को नौ मार कर मैं इस लोक में भिक्षा का अन्भीखाना कल्यानकारक समझता हूं क्योंकि गुरु जनों को मार कर भी इस लोक अत्वा यह भी नहीं जानते कि उन्हें हम जीतेंगे या हमको वे जीतेंगे और जिनको मारकर हम जीना भी नहीं चाहते वे ही हमारे आत्मिय धृत्राष्ट के पुत्र हमारे मुकाबले में खरे हैं इसलिए कायरता रूप दोश से उपहत हुए सोभाव वाला तथा धर्म के विशय में मोहित चित हुआ मैं आप से पूछता हूँ कि जो साधन निश्चित कल्यानकारक हो वो मेरे लिए कहिए क्योंकि मैं आपका शिष्च हूँ इसलिए आपके शरन हुए मुझ को सिक्षा दीजिए क्योंकि भुमी में निश्कंटक धन, धानी संपन, राज्ज को और देवताओं के स्वामी पने को प्राप्त होकर भी मैं उन उपाई को नहीं देखता हूँ जो मेरी इंद्रियों के सुखाने वाले शोक को दूर कर सके। हे अरजुन, तू न शोक करने योगी मनुश्यों के लिए शोक करता है और पंडितों से वचनों को कहता है परंतु जिनके प्राप्त चले गए हैं उनके लिए और जिनके प्राप्त नहीं गए हैं उनके लिए भी पंडित जन शोक नहीं करते न तो ऐसा ही है कि मैं किसी काल में नहीं था, तू नहीं था, अत्वा ये राजा लोग नहीं थे, और ना ऐसा ही है कि इसके आगे हम सब नहीं रहेंगे, जैसे जीवात्मा की इस देह में बालक्पन, जवानी और विधावस्था होती है, वैसे ही अन्य शरीर की प्राप्ती होती है, उस विशय में धीर पु उनको तू सहन कर क्योंकि हे पुरुष्ष्ट दुख सुख को समान समझने वाले जिस धीर पुरुष्ष को ये इंद्रिय और विश्यों के सन्योग व्याकुल नहीं करते वो मुक्ष के योगी होता है असत वस्तू की तो सत्ता नहीं है और सत का अभाव नहीं है इस प्रकार इन दोनों का ही तत्य ग्यानी पुरुषों द्वारा देखा गया है नाश रहित तो तु उनको जान जिससे यह संपोर्न जगत द्रिश्य वर्ग व्याप्त है इस अविनाशी का विनाश करने में कोई भी समर्थ नहीं है इस नाश रहित अप्रमई नित्य स्वरूप जीव इसको मारा जानता है वे दोनों ही नहीं जानते क्योंकि यह आत्मा वास्ता में नो तो किसी को मारता है और ना किसी के द्वारा मारा जाता है यह आत्मा किसी काल में भी नो तो जनमता है और ना मरता ही है नेवा तथा न या उत्पन होकर फिर होने वाला ही है क्योंकि यह अ आत्मा को नाश रहित नित्य अजन्मा और अव्य जानता है वो पुरुष कैसे किसी को मरवाता है और कैसे किसी को मारता है जैसे मनुष पुराने वस्त्रों को त्यार कर दूसरे नए वस्त्रों को ग्रहन करता है वैसे ही जीवात्मा पुराने शरीर को त्यार कर दूसरे नए शरीरों को प्राप्त होता है इस आत्मा को शस्त्र नहीं काट सकते इसको आग नहीं जला सकते इसको जल नहीं गला सकता और वायू नहीं सुखा सकता क्योंकि यह आत्मा अच्छेद्य है यह आत्मा अदाई अकलेद्य और निसंदे अशोश्य है तथा यह आत्मा नित्य और रहने वाला और सनातन है या आत्मा अव्यक्त है या आत्मा अचिंत है या आत्मा विकार रहित कहा जाता है इससे हे अर्जुन इस आत्मा को उप्युक्त प्रकार से जानकर तू शोग करने को योग्य नहीं है अर्था तुझे शोक करना उचित नहीं है किन्तु यदि तु इस आत्मा को सदा जनमने वाला तथा सदा मरने वाला मानता हो तो भी हे महाबा हो तु इस प्रकार शोक करने को योग्य नहीं है क्योंकि इस माननिता के अनुसार जनमे वे की मृत्यु निश्चित है और मरे वे क में तुँ शोक करने को योग नहीं है हे अरजुन संपूर्ण प्रानी जन्म से पहले अप्रकट थे और मरने के बाद भी अप्रकट हो जाने वाले हैं केवल बीच में ही प्रकट है फिर ऐसी स्थिति में क्या शोक करना है कोई एक महापुरुष ही इस आत्मा को अश्चर की भाती देखता है और वैसे ही दूसरा कोई महापुरुष ही इसके तत्य का अश्चर की भाती वर्णन करता है तथा दूसरा कोई अधिकारी पुरुष ही से अश्चर की भाती सुनता है और कोई-कोई तो सुनकर भी इसको नहीं जानता है अर्जुन या आत्मा सब के शरीर में सदा ही अवद्ध है इस कारण संपूर्ण प्रानियों के लिए तू शोक करने के योग्य नहीं है तथा अपने धर्म को देखकर भी तू भाय करने योग्य नहीं है अर्था तुझे भाय नहीं करना चाहिए क्योंकि शत्रे के लिए धर्म युक्ति युद्ध से बढ़कर दूसरा कोई कल्यानकारी करतव्य नहीं है ये पार्थ अपने आप प्राप्त हुए और खुले हुए स्वर्ग के दौर पर इस प्रकार के युद्ध को भाग्यवान शत्रे लोग ही पाते हैं किन्तु यदि तुझ इस धर्म युक्ति युद्ध को नहीं करेगा तो स्वधर्म और कृति को खोकर पाप को प्राप्त होगा तथा सब लोग तेरी बहुत कालतक रहने वाली अपकृति का भी कथन करेंगे और माननिये पुरुष के लिए अपकृति मरन से भी बढ़कर हैं और जिनकी द्रिष्टी में तु पहले बहुत सम्मानित होकर अब लगुता को प्राप्त होगा वे महारती लोग तुझे भाय के कारण युद्ध से हटा हुआ मानेंगे तेरे बैरी लोग तेरे सामर्थ की निंदा करते वे तुझे बहुत से न कहने यो कारण है अर्जुन तु युद्ध के लिए निश्चय करके खड़ा हो जा जय परा जय लाब हाने और सुक दुख को समान समझ कर उसके बाद युद्ध के लिए तयार हो जा इस प्रकार युद्ध करने से तुझ पाप को नहीं प्राप्त होगा है पार्थ यह बुद्धी तेरे लिए ज्ञान योग के विशय में कही गई और अब तुझ इसको कर्म योग के विशय में सुन जिस बुद्धी से युक्त हुआ तुझ कर्मों के बंधन को भली भाती त्याग देगा अर्थात सर्था नश्ट कर डालेगा इस कर्म योग में अरंब का अर्थात बीच का नास नहीं है और उल्टा फल रूप दोश भी नहीं है बलकि इस कर्म योग रूप धर्म का थोड़ा साही साधन जन्म मिर्ति रूप महान भैसे रक्षा कर लेता है है अर्जुन इस कर्म योग निश्चा अत्मिकता का बुद्धी एक ही होती है किन्तु और इस्थिर वि रहे हैं जो कर्म फल के प्रशंसक वेद वाक्यों में ही प्रीती रखते हैं जिनकी बुद्धी में स्वर्ग ही परम प्राप्य वस्तु है और जो स्वर्ग से बढ़कर दूसरी कोई वस्तु नहीं है ऐसा कहने वाले हैं वे अवेवे की जन्द इस प्रकार की जिस अर्थात दिखो शोभा युक्त वानी को कहा करते हैं जो की जन्म रूप कर्म फल देने वाली एवं भोग तथा एस्वर्य की प्राप्ति के लिए नाना प्रकार की बहुत सी क्रियाओं का वर्नन करने वाली है उस वानी द्वारा जिनका चित हर लिया गया है जो भोग और एस्वरी में अत्यंत आ सकते हैं उन प्राणी की प्रमात्मा निस्चात्मिक बुद्धी नहीं होती है अर्जुन वेद उप्युक्त प्रकार से तीनों गुनों के कर्म रूप समस्त भोगों एवं उनके साधनों का प्रतिपादन करने वाले हैं इसलिए तु उन भोगों ए स्वाधिन अंतह करन वाला हो सब और से परिपोन जलाशाय के प्राप्त हो जाने पर छोटे जलाशाय में मनुष्ट का जितना प्रियोजन रहता है ब्रह्म को तत्य से जानने वाले ब्रह्म का समस्त वेदों में उतना ही प्रियोजन रह जाता है तेरा कर्म करने में ही अधि को त्याग कर तथा सिध्धी और असिध्धी में समान बुद्धी वाला होकर योग में इस्थित हुआ करतव्य कर्मों को करकर समत्य ही योग कहलाता है इस समत्य रूप बुद्धी योग से सकाम कर्म अत्यंत ही निम्न श्रेनी का है इसलिए हे धननजर तु सम बुद्धी में ही रक्षा का उपए ढूंड अर्थात बुद्धी योग का ही आश्रे ग्रहन कर क्योंकि फल के हे तु बनने वाले अत्यंत दीन है सम बुद्धी युक्त पुरुष पुन्य और पाप दोनों को इसी लोक में त्याग देता है अर्थात उनसे मुक्त हो जाता है इससे तु समत्य रूप योग में लग जा यह समत्य रूप योग ही कर्मों में कुशलता है अर्थात कर्म बंधन से छूटने का उपाई है क्योंकि सम्बुध्धी से युक्त ज्यानी जन कर्मों से उत्पन होने वाले फलों को त्याग कर जन्म रूप बंधन से मुक्त हो निर्विकार परंपद को प्राप्त हो जाते हैं जिस काल में तेरी बुध्धी मोह रूप दल को भली भाती पार कर जाएगी उस समय तु सुने हुए और सुनने में आने वाले इस लोग और परलोग संबंधी सभी भोगों से वैरागी को प्राप्त हो जाएगा भाती-भाती के वचनों को सुनने से विचलित हुई तेरी बुद्धी जब परमात्मा में अचल और इस्थिर ठहर जाएगी तब तुम योग को प्राप्त हो जाएगा अर्था तेरा परमात्मा से नित्य सन्योग हो जाएगा अर्जुन बोले, हे केशप, समाधी में इस्थित परमात्मा को प्राप्त हुए इस्थिर बुद्धी पुरुष का क्या लक्षन है? वो इस्थिर बुध्धी पुरुष कैसे बोलता है, कैसे बैठता है और कैसे चलता है श्री भगवान बोले है अर्जुन, जिस काल में यह पुरुष मन में इस्थित संपुर्ण कामनाओं को भली भाती त्याग देता है और आत्मा से आत्मा में ही संतुष्ट रहता है उस काल में वो इस्तिर प्रक कहा जाता है दुखों की प्राप्ति होने पर जिनके मन में दुएग नहीं होता सुखों की प्राप्ति में जो सर्वता निभी हैं तथा जिनके राग भाय और क्रोध नश्ट हो गए हैं ऐसा मोनी इस्थिर बुधी कहा जाता है जो पुरूर शर्वत स्रेहन रहित हुआ उस उस शुब और अशुब वस्तुों को प्राप्त होकर न प्रसन होता है और न द्वेश करता है उनकी बुद्धी इस्थिर है और कच्छवा सब और से अपने अंगों को जैसे समेट लेता है वैसे ही जब यह पुरुष इंद्रियों के विश्यों से इंद्रियों को सब प्रकार से हटा लेता तब उसकी बुद्धी इस्थिर हैं, इंद्रियों के द्वारा विश्यों को ग्रहन न करने वाले पुरुष के भी केवल विशय तो निवरित हो जाते हैं, परंतु उनमें रहने वाली आसकती निवरित नहीं होती, इस इस्थिर प्रग पुरुष की तो आसकती भी प्रमात्म का साक्षातकार करके निवरित हो जाती है हे अरजुन आसकती का नाश नो होने के कारण ये प्रमतन सुभाव वाली इंद्रियां यतन करते वे बुद्धिमान पुरुषों के मन को भी बलात हर लेती है इसलिए साधक को चाहिए कि वो उन संपूर्ण इंद्रियों को वश में क करके समाहित चित हुआ मेरे परायन होकर ध्यान में बैठे क्योंकि जिस पुरुष की इंद्रियां वश में होती है उसी की बुद्धी इस्थिर हो जाती है विश्यों का चिंतन करने वाले पुरुष की उन विश्यों में आसकती हो जाती है आसकती से उन विश्यों की कामना उत्पन होती और कामरा में विग्ण पढ़ने से क्रोध उत्पन होता है क्रोध से अत्यन्त मूडभा उत्पन हो जाता है मूडभा से इस्मृति में भ्रम हो जाता है इस्मृति में भ्रम हो जाने से बुद्धी अर्थात ज्यान शक्ति का नाश हो जाता है अन्ता करन की प्रसंता को प्राप्त होता है अन्ता करन की प्रसंता होने पर इसके संपोन दुखों का अभाव हो जाता है और उस प्रसंचित वाले कर्म योगी की बुद्धी शिक्र ही सब ओर से हटकर एक परमातमा में ही भली भाती इस्थिर हो जाती है ना जीते हुए मन और इंद्रियों वाले पुरुष में निस्चाय आत्मी का बुद्धी नहीं होती और उस अयुक्त मनुष्य के अंता करन में भावना भी नहीं होती तथा भावना हिन मनुष्य को सांती रहित मनुष्य को सुख कैसे मिल सकता है क्योंकि जैसे जल में चड़ने वाली नौको वायू वैसे ही विश्यों में विचरती हुई इंद्रियों में से मन जिस इंद्रिय के साथ रहता है वो एक ही इंद्रिय इस अयुक्त पुरुष की बुद्धी को हर लेती है इसलिए हे महाबाहो जिस पुरुष की इंद्रिया, इंद्रियों के विशय से सब प्रकार निग्रह की हुई है, उसकी बुध्धी स्थिर है संपोन प्रानियों के लिए जो रात्री के समान है उस नित्य ज्यान स्वरूप परमात्मा की प्राप्ती में इस्तिर प्रगी योगी जागता है और जिस नाशवान सांसारिक सुख की प्राप्ती में सब प्रानी जागते हैं परमात्मा के तत्य को जानने वाले मुनी के लिए वो रात्रे के समान है जैसे नाना नदी के जल सब और से परिपोर्ण अचल प्रतिष्ठा वाले समुद्र में उसको विचलित न करते हुए ही समाजाते हैं वैसे ही सब भोग जिस इस्थित प्रग पुरुष में किसी प्रकार का विकार उत्पन किये बिना ही समाजाते हैं वही पुरुष परम शान्ती को प्राप्त होता है भोगों को चाहने वाला नहीं जो पुरुष संपोर्न कामनाओं को त्याग कर ममता रहित, अहंकार रहित और इस्प्रिहा रहित हुआ विचरता है वही शान्ती को प्राप्त होता है अर्थात वह शान्ती को प्राप्त है हे अर्जुन यह ब्रह्म को प्राप्त हुए पुरुष की इस्थिती है इसको प्राप्त होकर जोगी कभी मोहित नहीं होता और अंतकाल में भी इस ब्रह्मी इस्थिती में इस्थित होकर ब्रह्मानंद को प्राप्त हो जाता है अरजुन बोले है जनारदर यदि आपको कर्म की अपेक्षा ज्यान श्रिष्ट माननी है तो फिर है केशफ मुझे भैंकर कर्म में क्यों लगाते हैं आप मिले हुए से बचनों से मेरी बुद्धी को मानो मोहित कर रहे हैं इसलिए उस एक बात को निश्चित करके कहिए जिससे मैं कल्यान को प्राप्त हो जाओ श्री भगबान बोले है इस लोक में दो प्रकार की निश्ठा मेरे द्वारा पहले कही गई है उसमें से सांख योग की निश्ठा कर्म योग से होती है मनुष नो तो कर्मों का आरंब किये बिना निश्क कर्मता को यानि योग निश्ठा को प्राप्त होता है और नो कर्मों के केवल त्याग मातर से सिद्धी यानि सांख निश्ठा को ही प्राप्त होता है निसंदे कोई भी मनुष किसी भी काल में शन मात्र भी बिना कर्म किये नहीं रहता क्योंकि सारा मनुष समुदाय प्रकृती जनित गुनों द्वारा परवश हुआ कर्म करने के लिए बाद्ध किया जाता है जो मोड बुद्धी मनुष समस्त इंद्रियों को हट पोडवक उपर से रोक कर्मन से उन इंद्रियों के विश्यों का चिंतन करता रहता है वो मिथ्याचरी अर्थात दम भी कहा जाता है किन्तु हे अर्जुन जो पुरुष मन से इंद्रियों को वश्मे करके अनासक्त हुआ समस्त इंद्रियों द्वारा कर्म योग का आच्रन करता है वही श्रेष्ट है तुम शास्त्र विदित कर तब भी कर्म कर क्योंकि कर्म नो करने की अपिक्षा कर्म करना श्रिष्ट है तता कर्म नो करने से तेरा शरीर निर्वा भी नहीं सिद्ध होगा यग के निमित किये जाने वाले कर्मों से अतिरिक्त दूसरे कर्मों में लगा हुआ ही यह मनुश्य समुदाय कर्मों से बंधता है इसलिए है अर्जुन तुम आसकती से रहित होकर उस यग के निमिथी भली भाती करतवी कर्म कर प्रजापती ब्रह्मा ने कल्प के आदी में यग सहित प्रजाओं को रच कर उन से कहा कि तुम लोग इस यग के दौरा ब्रधी को प्राप्त हो और यह यग तुम लोगों को इच्छित भोग प्रदान करने वाला हो तुम लोग इस यग के द्वारा देवताओं को उन्नत करो और वे देवता तुम लोगों को उन्नत करे इस प्रकार निस्वार्त भाव से एक दूसरे को उन्नत करते हुए तुम लोग परम कल्यान को प्राप्त हो जाओगे यग के द्वारा बढ़ाए वे देवता तुम लोग ही है यग से बचे वे अन को खाने वाले श्रिष्ट पूरुस सब पापों से मुक्त हो जाते हैं और जो पापी लोग अपना शरीर पोशन करने के लिए ही अन पकाते हैं वे तो पाप को ही खाते हैं संपूर्ण प्रानी अन से उत्पन होते हैं अन की उत्पती व्रिष्टी से होती है व्रिष्टी यग से होती है और यग विहित कर्मों से उत्पन होने वाला है कर्म समुदाय को तु वेद से उत्पन और वेद को अविनाशी परमात्मा से उत्पन हुआ जान इससे सिद्ध हो अर्थात अपने कर्तवी का पालन नहीं करता वो इंद्रियों के द्वारा भोगों में रमन करने वाला पापायू पुरुष वेर्त ही जीता है परन्तु जो मनुष आत्मा में ही रमन करने वाला और आत्मा में ही त्रिप्त तथा आत्मा में ही संतुष्ट हो उसके लिए कोई कर्तव्य नहीं है उस महापुरुष का इस विश्व में न तो कर्म करने से कोई प्रियोजन रहता है और न कर्मों के न करने से ही कोई प्रियोजन रहता है तथा संपोर्न प्रानियों में भी इसका किंचित मात्र भी स्वार्थ का संबंध नहीं रहता इसलिए तू निरंतर आ पर्तव्य कर्म को भली भाति करता रहें क्योंकि आसकती से रहित होकर कर्म करता हुआ मनुष्य परमात्मा को प्राप्त हो जाता है जनकादी ग्यानी जन भी आसकती रहित कर्म द्वारा ही परमसिद्धी को प्राप्त हुए थे इसलिए तथा लोक संग्रा को देखते वे भी कर्म योग्य है अर्थात तुझे कर्म करना ही उचित हैं श्रेष्ट पुरुष जो जो आचरन करता है अन्य पुरुष भी वैसा वैसा ही आचरन करता है वह जो कुछ प्रमान कर देता है समस्त मनुष्य समुदार उसी के अनुसार बढ़तने लग जाता है हे अर्जुन मुझे इन तीनों लोगों में न तो कुछ करतविय है और न कोई भी प्राप्त करने योग्य वस्तु और प्राप्त है तो भी मैं कर्म में ही बढ़ता हूँ क्योंकि हे पार्त यदि कदाचित मैं साबधान होकर कर्मों में न बरतूं तो बरी हानी हो जाए क्योंकि मनुष सब प्रकार से मेरे ही मार्ग का अनुसरन करते हैं इसलिए यदि मैं कर्म न करूँ तो ये सब मनुष नश्ट भ्रस्ट हो जाएं और मैं संकर्ता का करने वाला हूँ तथा इस समस्त प्रजा को नश्ट करने वाला बनूँ हे भारत कर्म में आसकत हुए अज्ञानी जन जिस प्रकार कर्म करते हैं आसकती रहते विद्वान भी लोक संग्रा करना चाहता हुआ उसी प्रकार कर्म करें परमात्मा के स्वरूप में अटल इस्थित हुए ज्ञानी पुरुशों को चाहिए कि वो शास्त्र विहित कर्मों म आसक्ति वाले अज्ञानियों की बुद्धी में भ्रम अर्थात कर्मों में अश्रधा उत्प, किन्तु स्वयम, सास्त्र विहित, समस्त कर्म भलिभाती करता हुआ, उनसे भी वैसे ही करवाए, वास्तव में संपूर्ण कर्म सब प्रकार से प्रकृति के गुनों द्वारा किय जाते हैं, तो भी जिनका अंतरकरन अंकार से मोहित हो रहा है, ऐसा अज्ञानि मैं करता हूँ, ऐसा मानता है, परंतु हे महाबाहो, गुन विभाग और कर्म विभाग के तत्व पवजानने वाला ज्ञान योगी संपूर्ण गुन ही गुनों में बरत रहे हैं, ऐसा समझ कर उनमें आसकत नहीं होता, प्रकरती के गुनों से अत्यंत मोहित हुए मनुष गुनों में और कर्मों में आसकत रहते हैं, उन पूर्ण तया नो समझने वाले मंद बुद्धी अज्ञानियों को पूर्ण तया जानने वाले ज्ञानी विचलित नो करें, मुझ अंतर्यामी प जद्धा युक्त होकर मेरे इसमत का सदा अनुसरन करते हैं, वे भी संपूर्ण कर्मों से छोट जाते हैं, परंतु जो मनुष मुझ में दोशारोपन करते, वे मेरे इसमत के अनुसार नहीं चलते, उन मुर्खों को तो संपूर्ण ग्यानों में मोहित और नश्ठ हुए ही समझ सभी प्रानी प्रकृति को प्राप्त होते हैं अर्थात अपने सोभाव के परवश हुए कर्म करते हैं ज्ञानवान भी अपनी प्रकृति के अनुसार चेश्टा करता है फिर इसमें किसी का हट क्या करता है इंद्रिये के अर्थ में अर्थात प्रतेक इंद्रिये के विशय में राग और दूश छिपेवे इस्तित हैं मनुश को उन दोनों के वश में नहीं होना चाहिए क्योंकि वे दोनों ही इनके कल्यान मार्ग में विग्न करने वाले महान शत्रू हैं अच्छी प्रकार आच्रन में लाए वे दूसरे के धर्म से गुन रहित भी अपना धर्म अति उत्व अपने धर्म में तो मरना भी कल्यानकारक है और दूसरे का धर्म भै को देने वाला है अरजुन बोले हे वासुदेव तो फिर यह मनुष स्वैम ना चाहता हुआ भी बलात लगाये वे की भाति किस से प्रेरित होकर पाप का आच्रन करता है श्री भगवान बोले रजोगुन से उत्पन हुआ यह काम ही क्रोध है यह बहुत खाने वाला अर्थात भोगों से कभी न अगाने वाला और बड़ा पापी है इसको ही तुँ इस विशा में बैरी जान जिस प्रकार दुएं से अगनी और मैल से दरपन ढखा जाता है तता जिस प्रकार जेड से गर्व ढखा रहता है वैसे ही उस काम के द्वारा यह ज्ञान ढखा रहता है और हे अर्जुन इस अगनी के समान कभी न पोर्ण होने वाल काम रूप ज्यानियों के नित्य बैरी के दौरा मनुश्य का ज्ञान ढखा हुआ है इंद्रियां मन और बुधि यह सब इनके वासस्थान कहे जाते हैं यह काम इन मन बुधि और इंद्रियों के दौरा ही ज्यान को अच्छादिद करके जीवात्मा को मोहित करता है इसलिए है अरजुन तुम पहले इंद्रियों को वश्म करके इस ग्यान और विज्यान का नाश करने वाले महान पापी काम को अवश्य ही बलपुवक मार डाल इंद्रियों को इस थूल शरीर से पर यानी श्रेष्ट बलवान और सुक्ष्म कहते हैं इन इंद्रियों से पर मन है मन से भी पर बुद्धी है और बुद्धी से भी अत्यंत पर है वो आत्मा इस प्रकार बुद्धी से पर अर्था सुक्ष्म बलवान और अत्यंत श्रेष्ट आत्मा को जान कर और बुद्धी के द्वारा मन को वश्म करके है महाबाहू तु इस का श्रीमत भागवत गीता अध्याय चार ग्यान कर्म सन्यास योग श्री भगवान बोले मैंने इस अविनाशी योग को सुरी से कहा था सुरी ने अपने पुत्र वैवस्वत मनु से कहा और मनु ने अपने पुत्र राजा इच्छांकू से कहा हे परमतप अरजुन इस परकार परमपरा से प्राप्त इस योग को राजर्शियों ने जाना किन्तु इसके बाद वह योग बहुत काल से इस प्रित्वी लोग में लुप्त प्राय हो गया तु मेरा भक्त और प्रिये सखा है इसलिए वही यह पुरातन योग आज मैंने का जन्म बहुत पुराना है अर्थात कल्प के आदी में हो चुका था तब मैं इस बात को कैसे समझूंगी आप ही ने कल्प के आदी में सुरी से यह योग कहा था श्री भगवान बोले हे परमतप अरजुन मेरे और तेरे बहुत से जन्म हो चुके हैं उन सब को तु नहीं जानता किन्तु मैं जानता हूँ मैं अजन्मा और अविनाशी स्वरूप होते वे भी तथा समस्त प्रानियों का इस वर होते वे भी अपनी प्रकरती को अधीन करके अपनी योग मया से प्रकट होता हूँ हे भारत जब जब धर्म की हानी और अधर्म की ब्रिधी होती हैं तब तब ही मैं अपने रूप को रचता हूँ अर्थात साकार रूप से लोगों के समुख प्रकट होता हूँ साधू पुरुशों का उध्धार करने के लिए पाप कर्म करने वालों का विनाश करने के लिए और धर्म की अच्छी तरह से स्थापना करने के लिए मैं युग युग में प्रकर्ट हुआ करता हूं हे अरजुन मेरे जन्म और कर्म दिव्य अर्थात निर्मल और अलोकिक हैं इस प्रकार जो मनुष्य तत्यु से जान लेता है वो शरीर को त्याकर फिर जन्म को प्राप्त नहीं होता किन्तु मुझे ही प्राप्त होता है पहले भी जनके राग भाय और क्रोध सर्था नश्ट हो गए थे और जो मुझे में अननी प्रेम पुर्वक इस्थिर रहते थे ऐसे मेरे आश्रित रहने वाले बहुत से भक्त उप्युक्त ग्यान रूप तब से पवित्र होकर मेरे स्वरूप को प्राप्त हो चुके हैं हे अरजुन जो भक्त मुझे जिस प्रकार भजते हैं मैं भी उनको उसी प्रकार भजता हूँ क्योंकि सभी मनुष सब प्रकार से मेरे ही मार का अनुसरन करते हैं लोग को इस मनुष लोग में कर्मों के फल को चाहने वाले लोग देवताओं का पूजन किया करते हैं क्योंक मेरे द्वारा रचा गया है इस परकार उस श्रिष्टी रचना आधी कर्म का करता होने पर भी मुझ अविनासे पर में स्वर्पोतु वास्तव में अकरता ही जान कर्मों के फल में मेरी इस प्रिहा नहीं है इसलिए मुझे कर्म लिप्त नहीं करते इस प्रकार जो मुझे तत्य से जान लेता है वो भी कर्मों से नहीं बंदता पुर्वकाल में मुमुक्षूओं ने भी इस प्रकार जानकर ही कर्म किये हैं इसलिए तू भी पुरवजों दौरा सदा से किये जाने वाले कर्मों को ही कर, कर्म क्या है और अकर्म क्या है, इस प्रकार इसका निर्नाय करने में बुद्धिमान पुरुष भी मोहित हो जाते हैं, इसलिए वो कर्मत में तुझे भली भाती समझा कर कहूंगा, जिसे जान कर अशुब से अर्थात कर्म बंधन से मुक्त हो जाएगा कर्म का सोरूप भी जानना चाहिए और अकर्म का सोरूप भी जानना चाहिए तथा विकर्म का सोरूप भी जानना चाहिए क्योंकि कर्म की गती गहन है जो मनुश कर्म में अकर्म देखता है और जो अकर्म में कर्म तिथा जिनके समस्त कर्म ज्यान रूप अगनी के द्वारा भस्म हो गए हैं। उस महान पुरुष को ज्यानी जन्वी पंडित कहते हैं जो पुरुष समस्त कर्मों में और उनके फल में आसत्ती का सर्था त्याग करके संसार के आश्रा से रहित हो गया है और परमात्मा में न इसने समस्त भोगों की सामगरी का परित्याग कर दिया है एसा आशा रहित पुरुष केवल शरीर संबंदि कर्म करता हुआ भी पापों को नहीं प्राप्त होता जो बिना इच्छा के अपने आप प्राप्त हुए पदार्थ में सदा संतुष्ट रहता है जिसमें इर्शिया क सर्वथा अभाव हो गया है जो हर्श शुक आदी दूंदों से सर्वथा अतीत हो गया है ऐसा सिध्धी और असिध्यों में सम रहने वाला कर्म योगी कर्म करता हुआ भी उनसे नहीं बंदता जिनकी आशक्ति सर्वथा नश्ट हो गई है जो देहा भिमान और ममता से रहित हो गया है जिनका चित निरंतर परमात्मा के ग्यान में इस्थी रहता है ऐसा केवल यग संपादन के लिए कर्म करने वाले मनुष्य के संपूर्ण कर्म भलीभाती विलेन हो जाते हैं जिस ग्यान में अर्पन अर्थात इस्त्रुवा आदी भी ब्रह्म है और हवन की जाने योगी द्रभ भी ब्रह्म है तथा ब्रह्म रूप करता के द्वारा ब्रह्म रूप अगनी में आहुत देना रूप क्रिया भी ब्रह्म है उस ब्रह्म कर्म में इस्थित रहने वाले योगी द्वारा प्राप्त किये जाने योगी फल भी ब्रह्म ही है दूसरे योगी जन द प्राणों की समस्त क्रियाओं को ग्यान से प्रकाशित आत्म सन्यम योग रूप अगनी में हवन किया करते हैं। कितने ही तपस्या रूप यग करने वाले हैं। इतने ही नियमित अहार करने वाले प्रानायाम, याम, परायन, पुरुष, प्रान और अपान की गती को रोक कर प्रानों को प्रानों में ही हवन किया करते हैं। ये सभी साधक यगों द्वारा पापों का नाश कर देने वाले और यगों को जानने वाले हैं। पुरुष, अर्जुन, यग से बचे भी अमरित का अनुभव करने वाले योगी जन, सनातन, प्रम ब्रम, प्रमात्मा को प्राप्त होते हैं। और यग न करने वाले पुरुष के लिए, जो यह मनुश्री लोग भी सुखदायक नहीं हैं, फिर पर लोग कैसे सुखदायक हो सकता है इस प्रकार और भी बहुत तरह के यग वेद की वानी में विस्तार से कहे गए हैं। उन सब को तू मन, इंद्रिय और शरिर की क्रिया द्वारा संपन्य होने वाले जान, इस प्रकार तत्त से जानकर उनके अनुश्ठान द्वारा तू कर्म बंधन से सर्था मुप्त हो जाएगा है परमता परजुन, द्रव मैं यग की अपिक्षिए, ग्यान यग अत्यंत श् तथा, यावन्य मात्र संपूर्ण कर्म ज्ञान में समाप्त हो जाते हैं, उस ज्ञान को तु तत्य दर्शी ज्ञानियों के पास जाकर समझ उनको भली भाती दंड वत्य प्रानाम करने से, उनकी सेवा करने से और कपट छोड़ कर सरलता पुरवक प्रश्न करने से, वे पर मात्म तत्य पो भली भाती जानने वाले ज्यानी महात्मा तुझे उस तत्य ज्यान का उपदेश करेंगे जिसको जानकर फिर तुँ इस प्रकार मोह को नहीं प्राप्त होगा तता है अर्जुन जिस ज्यान के द्वारा तु संपूर्ण भूतों को निशेश भाष से पहले पीछे मुझ सचिदानंद घन परमात्मा में देखेगा यदि तु अन्य सब पापियों से भी अधिक पाप करने वाला है तो भी तु ग्यान रूप नौका द्वारानी संदे संपूर्ण पाप समुद्र से भली भाती तर जाएगा क्योंकि हे अर्जुन जैसे प्रज्वलि को कितने ही काल के कर्म योग के द्वारा शुद्धान्त करन द्वारा मनुष अपने आप ही आत्मा में पा लेता है जितेंद्रिये साधन परायन और श्रद्धावान मनुष ग्यान को प्राप्त होता है तथा ग्यान को प्राप्त होकर वो बिना विलंब के ततकाल ही भगव प्राप्ति रूप परम शांति को प्राप्त हो जाता है विवेखीन और श्रद्धा रहित शंसाय युक्त मनुष परमार्थ से अवश्य भ्रष्ट हो जाता है ऐसे शंसाय युक्त मनुष के लिए ना यह लोग है ना पड़ लोग है और ना सुखी ही है हे धनन्जय जिसने कर कर्म योग की बिधी से समस्त कर्मों का परमात्मा में अरपन कर दिया है और जिसने विवेक द्वारा समस्त शंशेयों का नाश कर दिया है ऐसे वश में किये वे अंता करन वाले पुरुष को कर्म नहीं बांधते इसलिए हे भरतवन्शी अरजुन तु हिर्दय में इस्थित इस अज्ञान जनित अपने शंसाय का विवेक ज्ञान रूप तलवार द्वारा छेदन करके समत्य रूप कर्म योग में इस्थित हो जा और युद के लिए खराए श्रीमत भागवत गीता अध्याय पांच कर्म सन्यास योग अरजुन बोले हे वासुदेव आप कर्मों के सन्यास की और फिर कर्म योग की प्रसंशा करते हैं इसलिए इन दोनों में से जो एक मेरे लिए भलीभाती निश्चित कल्यानकारक साधन हो उसको कहिए श्री भगवान बोले कर्म सन्यास और कर्म योग ये दोनों ही परम कल्यान के करने वाले हैं परंतु उन दोनों में भी कर्म सन्यास से कर्म योग साधन में सुगम होने से श्रिष्ट है हे अरजुन जो पुरुष नो किसी से दोयश करता है और नो किसी की अकांग्शा करता है वो कर्म योगी सदा सन्यासी ही समझने योगी है क्योंकि राग दोयशादी दुन्दों से रहित पुरुष सुख पुरवक संसार बंधन से मुक्त हो जाता है उप्योक्त सन्यास और कर्म योग को मुर्ख लोग पृतक पृतक फल देने वाले कहते हैं नो कि पंडित जन क्योंकि दोनों में से एक में भी सम्यक प्रकार से इस्थित पुरुष दोनों के फल रूप परमात्मा को प्राप्त होते हैं ग्यान योगियों द्यारा जो देखता है परंतु हे अर्जुन कर्म योग के बिना सन्यास अर्थात मन इंद्रिय और शरीर द्वारा होने वाले संपूर्ण कर्मों में करतापन का त्याग प्राप्त करना कठिन होता है और भगवत स्वरूप को मनन करने वाला कर्म योगी परम ब्रम परमात्मा को शिक्र प्राप्त हो जाता है जिनका मन अपने वश में है जो जितेंद्री एवं विशुद अंता करन वाला है और सम्पोर्ण प्रानियों का आत्म रूप परमात्मा ही जिसका आत्मा है ऐसा कर्मयोगी कर्म करता हुआ भी लिप्त नहीं होता तत्य को जानने वाला सांख योगी तो देखता हुआ, सुनता हुआ, इसपर्ष करता हुआ, सुंगता हुआ, भोजन करता हुआ, गमन करता हुआ, सोता हुआ, स्वांस लेता हुआ, बोलता हुआ, त्यागता हुआ, ग्रहन करता हुआ, तथा आँखों को खोलता और मोंदता ह बढ़त रही है इस प्रकार समझकर निसंदे ऐसा माने कि मैं कुछ भी नहीं करता हूँ जो पुरुष सब कर्मों को परमात्मा में अरपन करके और आसक्ति को त्याकर कर्म करता है वो पुरुष जल से करमल के पत्ते की भाति पाप से लिप्त नहीं होता कर्म योगी ममत्य बुध्धी रहित केवल इंद्रिये मन बुध्धी और शरीर द्वारा भी आशक्ति को त्याकर अंतकरन की शुद्धी के लिए कर्म करते हैं कर्म योगी कर्मों के फल का त्याग करके भगवत प्राप्ती रूप शांती को प्राप्त होता है और सकाम पुरुष कामना की प्रेर्णा से फल में आसक्त होकर बंधता है अंता करन जिसके वश में है ऐसा सांक योग का आच्रन करने वाला पुरुष न करता हुआ और न करव परमेश्वर मनुष्यों के नो तो करतापन की नो कर्मों की और नो कर्म फल के सन्यों की ही रचना करते हैं किन्तु सोभाव ही बरत रहा है सर्व व्यापी परमेश्वर भी नो किसी के पाप कर्म को और नो किसी के शुब कर्म को ही ग्रहन करता है किन्तु अज्ञान के द्वारा ज्ञान ढखा हुआ है उसी से सब अज्यानी मनुष मोहित हो रहे हैं परंतु जिनका वह ज्यान परमात्मा के तत्य ज्यान द्वारा नश्ट कर दिया गया है उनका वह ज्यान सुर्य के सद्रिस उस सचिदानंद गन परमात्मा को प्रकाशित करता है जिनका मन तद्रूप हो रहा है जिनकी बुद्धी तद्रूप हो रही है और सचिदानंद घन परमात्मा में ही जिनकी निरंतर एकी भौ से इस्थिती है ऐसे तत्य परायन पुरुष ग्यान के द्वारा पापरहित होकर अपुर नावरती को अर्थात परमगती को प्राप्त होते हैं वे ग्यानी जन विद्ध्या और विनाय युक्त ब्राम्हन में तथा गौव हाथी कुत्ते और चंडाल में भी समदर्सी ही होते हैं जिनका मन समभाव में इस्थित हैं उनके द्वारा इस जिवित अवस्था में ही संपुर्ण संसार जीत लिया गया है क्योंकि सचिदानंद घन परमात्मा निर्दोश और सम हैं इस से वे सचिदानंद घन परमात्मा में ही इस्थित हैं जो पुरुष प्रिये को प्राप्त होकर हर्शित नहीं हो और अप्रिये को प्राप्त होकर उद्रिग्न ना हो वो इस्थिर बुद्धी शंशाय रहित ब्रह्म विक्ता पुरुष सचिदानंद घन परम ब्रह्म परमातमा में एकी भाव से नित इस्थित हैं बाहर के विश्यों में आशक्ती रहित अंतकरन वाला साधक आतमा में इस्थित जो ध्यान जनित सात्रिक आनंद है उसको प्राप्त होता है तदंतर्व सचिदानंद घन परम ब्रह्म परमातमा के ध्यान रूप योग में अभिन भाव से इस्थित पुरुष अक्षय आनंद का अनुभव करता है जो ये इंद्रिये तथा विश की पुरुषों को सुख रूप भासते हैं तो भी दुख के ही हे तु है और आदी अनंद वाले अर्थात अनित्त हैं इसलिए है अर्जुन बुद्धिमान विवेकी पुरुष उनमें नहीं रमता जो साधक इस मनुष शरीर में शरीर का नाश होने से पहले ही पहले पहले ह काम क्रोध से उत्पन होने वाले वेक को सहन करने में समर्थ हो जाता है वही पुरुष योगी है और वही सुखी है जो पुरुष अंतर आत्मा में ही सुख वाला है आत्मा में ही रमन करने वाला है तथा जो आत्मा में ही ज्यान वाला है वह सच्चिदानंद घन परम ब्रह शांत ब्राम को प्राप्त होता है। मात्मा ही परिपूर्ण है बाहर के विशे भोगों को नचिंतन करता हुआ बाहर ही निकल कर और नित्रों की दृष्टी से भ्रिकूटी के बीच में इस्थित करके तथा नासिका में विचरने वाले प्रान और अपान वायु को सम करके जिनकी इंद्रियां मन और बुध्धी जीती हुई है एसा जो मुक्ष, परायन, मुनी, इच्छा, भाय और क्रोध से रहित हो गया है वो सदा मुक्त ही है मेरा भक्त मुझको सब यग्य और तपों का भोगने वाला संपूर्ण लोकों के इस्वरों का भी इस्वर तथा संपूर्ण भूत प्रानियों का जहित दयालू और प्रेमी ऐसा तत्त से जानकर शांती को प्राप्त होता है श्रीमत भागवत गीता अध्याए 6 आत्म सन्यम योग श्री भगवान बोले जो पुरुष कर्म फल का आश्राय नौ लेकर करने योगी कर्म करता है वो सन्यासी तथा योगी है और केवल अगनी क करने वाला सन्यासी नहीं है तथा केवल क्रियाओं का त्याग करने वाला योगी नहीं है है अरजुन जिसको सन्यास ऐसा कहते हैं उसी को तुँ योग जान क्योंकि संकल्पों का त्याग करने वाला कोई भी पुरुष योगी नहीं होता योग में आरूड होने की इच्छा वाले मननशील पुरुष के लिए योग की प्राप्ती में निश्काम भाव से कर्म करना ही हेतु कहा जाता है और योगारूड हो जाने पर उस योगारूड पुरुष का जो सर्वसंकल्पों का अभाव है वही कल्यान में हेतु कहा जाता है जिस काल में नोतों इंद्रियों के भोगों में और नकर्मों में ही आसक्त होता है उस काल में सर्व संकल्पों का त्यागी पुरुष योगारूड कहा जाता है अपने द्वारा अपना समुद्र से उधार करें और अपने को अधोगती में न डाले क्योंकि यह मनुश आप ही तो अपना मित्र है और आप ही अपन जिस जीवात्मा द्वारा मन और इंद्रियों सहित शरीर जीता हुआ है उस जीवात्मा का तो वो आप ही मित्र है और जिसके द्वारा मन तथा इंद्रियों सहित शरीर नहीं जीता गया है उसके लिए वो आप ही शत्रों के सद्रिश शत्रुता में बरतता हैं सरदी गर्मी और सुख दुखादी में तता मान और अपमान में जिनके अंतरकरन की वृत्तियां भली भाती शांत है ऐसे स्वाधीन आत्मावाले पुरुष के ज्ञान में सचीदा नंदगन परमात्मा सम्यक प्रकार से स्थित है अर्थात उनके ज्ञान में परमात्मा के अन्व कुछ है ही नहीं जिनका अंतकरन ज्ञान विज्ञान से त्रिप्त है जिसकी इस्थिती विकार रहित है जिसकी इंद्रिया भली भाती जीती हुई है और जिसके लिए मिट्टी पत्थर और सुवर्ण समान है वो योगी युक्त अर्थात भगवत प्राप्त है ऐसे कह जाता है सुहिर्दय मित्र बैरी उदासीन मध्यस्त द्वेश और बंदू गुनों में धर्मात्माओं में और पापियों में भी संभाव रखने वाला अत्यंत श्रिष्ट है मन और इंद्रियों सहित शरीर को वश में रखने वाला आशा रहित और संग्रा रहित योगी अक प्रम्स, कुशा, म्रिग्छाला और वस्त्र बिछे हैं जो न बहुत उचा है और न बहुत नीचा ऐसे अपने आसन को इस्थिर इस्थापन करके उस आसन पर बैठ कर चित और इंद्रियों की क्रियाओं को वश में रखते वे मन को एगागर करके अंता करन की शुद्धी के ल का हुआ ब्रमिचारी के वरत में इस्थित, भैरहित तथा भली भाति शांत अंता करन वाला सावधान योगी मन को रोक कर मुझ में चित वाला और मेरे परायन होकर इस्थिर होवे वश में किये वे मन वाला योगी इस प्रकार आत्मा को निरंतर मुझ पर्मेस्वर के रूप में लगाता हुआ मुझ में रहने वाली की प्रकास्था रूप शांती को प्राप्त होता है। अत्यंत वश में किया हुआ चित जिस काल में परमात्मा में ही भली भाती इस्थिर हो जाता है। जिस अवस्था में परमात्मा के ध्यान से शुद्ध हुई सुक्षम बुद्धी द्वारा परमात्मा को साक्षात करता हुआ। परमात्मा में ही संतूष्ट रहता है। इंद्रियों से अतीत केवल शुद्ध हुई सुक्षम बुद्धी द्वारा ग्रहन करने योग्य। जो अनंत आनंद है उसको जिस अवस्था में अनुभव करता है और जिस अवस्था में इस्थिर यह योगी परमात्मा के स्वरूप से विचलित होता ही नहीं। जिसका नाम योग है उसको जानना चाहिए वो योग न उखताएवे अर्था धैरी और उत्साह योग्त चित से निश्य पुरवक करना करता भी है। परमात्मा के सिवा और कुछ भी चिंतन न करे यह इस्थिर न रहने वाला और चंचल मन जिस जिस शब्दादी विशय के निमित से संसार में विचरता है उस उस विशय से रोक कर यानि हटा कर इसे बार बार परमात्मा में ही निरुद्ध करे। क्योंकि जिसका मन भली प्रकार शांत है जो पाप से रहित है और जिसका रजोगुन शांत हो गया है ऐसे इस सचिदानंद घन ब्रह्म के साथ एकी भाव हुए योगी को उत्तम आनंद प्राप्त होता है। वह पाप रहित योगी इस प्रकार निरंतर आत्मा को परमात्मा में लगाता हुआ सुक पूर्वक पर ब्रह्म परमात्मा की प्राप्ति रूप अनंत आनंद का अनुभव करता है। सर्व व्यापी अनंत चेतन में एकी भाव से इस्थित रूप योग से युप्त आत्मा वाला तथा सब में संभाव से देखने वाला योगी आत्मा को संपोर्ण भोतों में इस्थित और संपोर्ण भोतों को आत्मा में कल्पित देखता है जो पुरुष संपोर्ण भोतों में सब के आत्मा रूप मुझ वासुदेव को ही व्यापक देखता है और संपूर्ण भोतों को मुझ वासुदेव के अंतरगत देखता है उसके लिए मैं अद्रिश नहीं होता और वो मेरे लिए अद्रिश नहीं होता जो पुरुष एकी भौ में इस्तित होकर संपूर्ण भ वोतों में सम देखता है और सुक अत्वा दुख को भी सब में सम देखता है वो योगी परमश्रिष्ट माना गया है अर्जुन बोले हे मदुसूदन जो यह योग आपने संभाव से कहा है मन के चंचल होने से मैं इसकी नित इस्थिति को नहीं देखता हूं क्योंकि हे वासु यह मन बरा चंचल प्रमथन सोभाव वाला बरा द्रिट और बलवान है इसलिए उसका वश्मे करना मैं वायू को रोकने की भाती अत्यंत दुशकर मानता हूं श्री भगवान बोले हे महाबाहो नीसंदे मन चंचल और कठिंता से वश्मे होने वाला है परंतु हे कुंती होता है जिसका मन वश्मे किया हुआ नहीं है ऐसे पुरुष द्वारा योग दुस प्रापी है और वश्मे किये हुए मन वाले प्रियतनशील पुरुष द्वारा साधन से उसका प्राप्त होना सहज है यह मेरा मत है अर्जुन बोले हे वासुदेव जो योग मैं शद्धा रखने वाला है किन्तु सन्यासी नहीं है इस कारण जिसका मन अंतिकाल में योग से विचलित हो गया है ऐसा साधक योग की सिद्धी को और्थात भगवत साक्षातकार को नव प्राप्त होकर किस गती को प्राप्त होता है हे महाबाहु क्या वो भगवत प्राप्ति के मार्ग में मोहित और आश्रा रहित पुरुष छिन भिन बादल की भाती दोनों और से भ्रष्ट होकर नश्ट हो तो नहीं हो जाता हे वासुदेव मेरे इस संसाय को संपूर्ण रूप से छेदन करने के लिए आप ही योगी हैं क् कि आपके सिवा दूसरा इस संसाय का छेदन करने वाला मिलना संभव नहीं है श्री भगवान बोले हे पार्थ उस पुरुष का नो तो इस लोक में नाश होता है और ना परलोक में ही क्योंकि हे प्यारे आतमोधार के लिए अर्थात भगवत प्राप्ति के लिए कर्म करने वाला कोई भी मनुष दुरगती को प्राप्त नहीं होता योग भष्ट पुरुष पुन्यवानों के लोकों को अर्थात स्वरगादी उत्तम लोकों को प्राप्त होकर उनमें बहुत वर्षों तक निवास करके फिर शुद आचरन वाले श्री मान पुरुषों के घर में ज जन्म लेता है परंतु इस प्रकार का जो यह जन्म है सो संसार में नी संदे अंत्यंत दुरलब हैं वहां उस पहले शरीर में संग्रा किये वे बुद्धी सन्योग को अर्थात संबुद्धी रूप योग के संसकारों को अनायासी प्राप्त हो जाता है और हे कुरुनंदन उनके प्रभाव से वह फिर प्रमात्मा की प्राप्ती रूप सिध्धी के लिए पहले से भी बढ़ कर प्रयत्न करता है वह श्रीमानों के घर में जन्म लेने वाला योग भरष्ट प्राधीन हुआ भी उस पहले के अभ्यास से ही नी संदे भगवान की ओर आकरशित किया ज योगी तो पिछले अनेक जन्मों के संसकार बल से इसी जन्मे संसिधी होकर संपोर्ण पापों से रहित हो फिर ततकाल ही परमगती को प्राप्त हो जाता है योगी तपस्यों से श्रेष्ट है शास्त्र ज्यानियों से भी श्रेष्ट माना गया है और सकाम कर्म करने वालों स इससे भी योगी श्रेष्ट है, इससे हे अर्जुन तू योगी है, संपुर्ण योगियों में भी जो शद्धावान योगी मुझे में लगे हुए अंतरात्मा से मुझे को निरंतर भजता है, वो योगी मुझे परम श्रेष्ट माने हैं। श्रीमत भागवत गीता अध्याय साथ ज्ञान विज्ञान योग प्रिये हैं। मुझे को जानकर संसार में फिर और कुछ भी जानने योगिशेस नहीं रह जाता। हजारों मनुश्यों में कोई एक मेरी प्राप्ती के लिए यतन करता है और उन यतन करने वाले हैं। योगियों में भी कोई एक मेरे परायन होकर मुझे को तत्य से अर्थात यतारत रूप से जानता है। जर्थवी, जल, अगनी, वायू, आकाश, मन, बुद्धी और एहंकार भी इस प्रकार या आठ प्रकार से विभाजित मेरी प्रकृती हैं। या आठ प्रकार के भेदों वाली तो अपरा अर्थात मेरी जर्प्रकृती है और हे महाबा हो। इससे दूसरी को जिससे यह संपोर्ण जगत धारन किया जाता है। मेरी जीव रूपा परा अर्थात चेतन प्रकृती जान। हे अर्जुन तु ऐसा समझ कि संपोर्ण भूत इन दोनों प्रकृतियों से ही उत्पन होने वाले हैं। और मैं संपोर्ण जगत का प्रभव तथा प्रलाई हूं अर्थात संपोर्ण जगत का मोल कारण हूं। हे धननजय मुझसे भिन दूसरा कोई भी परमकारण नहीं है। यह संपोर्ण जगत सुत्र में सुत्र के मनियों के सद्रे से मुझ में गुथा हुआ है। हे अर्जुन मैं जल में रस हूं, चंद्रमा और सुरी में प्रकाश हूं, संपोर्ण वेदों में ओंकार हूं, आकाश में शब्द और पुरुशों में पुरुशत हूं, मैं पृत्वी में पवित्र गंध और अगनी में तेज हूं, तथा संपोर्ण भूतों में उनका जी पनाओं से रहित बल अर्थात सामर्त हूं और सब भूतों में धर्म के अनुकूल अर्थात शास्त्र के अनुकूल काम हूं और भी जो सत्य गुन से उत्पन होने वाले भाव हैं और जो रजो गुन से तथा तमो गुन से होने वाले भाव हैं उन सब को तुमुझ से ही होने व इसलिए इन तीनों गुनों से पड़े मुझे अविनाशी को नहीं जानता क्योंकि यह अलौकिक अर्थात अति अद्भुत त्रिगुनमई मेरी माया बरी दुस्तर है परंतु जो पुरुष केवल मुझे को ही निरंतर भजते हैं वे इस माया को उलंगन कर जाते हैं अर्थात संसार से तर जाते हैं माया के दौरा जिनका ज्यान हरा जा चुका है ऐसे आशूर सो भाव को धारन किये हुए मनुश्यों में नीच दूशित करम करने वाले मूढ लोग मुझे को नहीं भजते हैं भरतवन्शों में शृष्ट अर्जून उत्तम करम करने वाले आर्थ, जिग्यासू और ग्यानी ऐसे चार प्रकार के भक्त जन मुझको भज़ते हैं उनमें नित्य मुझ में एकी भौ से इस्थित अनन्य प्रेम भक्ती वाला ग्यानी भक्त अति उत्तम है क्योंकि मुझे को तत से जानने वाले ज्यानी को मैं अत्यंत प्रिये हूँ और वह ज्यानी मुझे अत्यंत प्रिये हैं ये सभी उदार हैं पर अंतु ज्यानी तो साक्षात मेरा सुरूप ही है ऐसा मेरा मत है क्योंकि वह मद गत मन बुद्धी वाला ज्यानी भक्त अति उत्त गती स्वरूप मुझे में ही अच्छी प्रकार इस्थित हैं। जिस देवता के स्वरूप को श्रद्धा से पूजना चाहता है। उस उस भक्त की श्रद्धा को मैं उसी देवता के प्रति इस्थिर करता हूँ। भक्त चाहे जैसे भी भजें अन्त में वे मुझे को ही प्राप्त होते हैं। बुद्धी हीन पुरुष मेरे अनुतम अविनाशी परम भाव को न जानते हुए मन इंद्रियों से परे। मुझे सची दानंद घन परमातमा को मनुष्य की भाती जन्म कर भक्ती भाव को प्राप्त हुआ मानते हैं। अपनी योग माया से छिपा हुआ मैं सब के प्रतक्ष नहीं होता। इसलिए यह अज्यानी जन समुदाय मुझे जन्म रहित अविनाशी परमिस्वर को नहीं जानता। अर्थात मुझे को जन्म में मरने वाला समझता है। अर्जुन पुर्व में व्यतीत हुए और वर्तमान में इस्थित तथा आगे होने वाले सब भूतों को मैं जानता हूँ। परंतु मुझे को कोई भी श्रधा बक्ती रहित पुरुष नहीं जानता। हे भरतवन्शी अर्जुन संसार में इच्छा और द्वेश से उत्पन सुख दुखादी द्वंद रूप मोह से संपूर्ण प्रानी अत्यंत अज्यानता को प्राप्त हो रहे हैं। परंतु निश्काम भौश श्रिष्ट कर्मों का आच्रन करने वाले जिन पुरुषों का पाप नस्ठ हो गया है। यतन करते हैं वे पुरुष उस ब्रह्म को संपून अध्यात्म को संपून कर्म को जानते हैं। जो पुरुष अधिभूत और अधिदेव के सहित था, अधियगी के सहित मुझे अंतिकाल में भी जानते हैं। वे युक्तिचित वाले पुरुष मुझे जानते हैं अर्थात प्राप्त हो जाते हैं। श्रीमत भागवत गीता अधियाए आठ अक्षर ब्रह्मियोग अर्जुन ने कहा है पुरुष अतम वो ब्रह्म क्या है, अधियात्म क्या है, कर्म क्या है, अधिभूत नाम से क्या कहा गया है और अधिदेव किसको कहते हैं। हे मदुसूदन, यहां अधियगी कौन है और वो इस शरीर में कैसे है तथा युक्त चीत वाले पुरुषों द्वारा अंत समय में आप किस प्रकार जानने में आते हैं। श्री भग्वान ने कहा, परम, अक्षर, ब्रह्म है, अपना सोरूप अर्था, जीवात्म, अध्यात्म नाम से कहा जाता है, तथा भूतों के भाव को उत्वण करने वाला जो त्याग है, वो कर्म नाम से कहा गया है। उत्पति विनाश धर्म वाले सब पदार्थ अधिभूत हैं, हिरन मैं पुरुष अधिदेव है और हे देहधारियों में शिष्ट अर्जुन इस शरीर में मैं वासुदेव ही अंतर्यामी रूप से अधियग्य हूं, जो पुरुष अंतकाल में भी मुझको ही इस्मरन करता वासृरीर को त्याग कर जाता है, वो मेरे साक्षा स्वरूप को प्राप्त होता है, इसमें कुछ भी शन्शाय नहीं है, हे कुंती पुत्र अर्जुन या मनुष अंतकाल में जिस जिस भी भाव को इस्मरन करता हुए उस उसको ही प्राप्त होता है, क्योंकि वो सदा उसी भाव से भावित रहता है इसलिए है अर्जुन तू सब समय में निरंतर मेरा इस्मरन कर और युद्ध भी कर इस प्रकार मुझ में अरपन किये वे मन बुद्धी से युप्त होकर तूनी संदे मुझ को ही प्राप्त होगा हे पार्त या नियम है कि परमिश्वर के ध्यान के अभ्यास रूप योग से युप्त दूसरी और नो जाने वाले चित से निरंतर चिंतन करता हुआ मनुष्य प्रकाश रूप दिव पुरुष को अरथात परमिश्वर को ही प्राप्त होता है जो पुरुष, सर्वग, अनादी, सब के नियंता, सुक्षम से भी अति सुक्षम, सब के धारन पोशन करने वाले अचिंति सो रूप, सुरी के सद्रिश, सिनिति चेतन, प्रकाश रूप और अविद्या से अति परे शुद्ध सचिदा नंद घन परमिश्वर का इस्मरन कर वो भक्ती युक्त पुरुष, अन्तिकाल में भी योग बल से भ्रिकुटी के मध्य में प्रान को अच्छी प्रकार इस्थापित करके, फिर निश्चल मन से इस्मरन करता हुआ, उस दिव्य रूप परम पुरुष परमात्मा को ही प्राप्त होता है, वेद के जानने वाले जिस सचिदानन्द घंस रूरुप परमपद को अविनाशी कहते हैं, आसकती रहीत यतन शेल, सन्यासी, महत्मा जंजन में प्रवेश करते हैं, और जिस परमपद को चाहने वाले ब्रमचारी लोग ब्रमचारी का आच्रन करते हैं, उस परमपद को मैं तेरे लिए संझेप स कहुंगा सब इंद्रियों के द्वारों को रोक करत था मन को फिर्देश में इस्थिर करके फिर उस जीते विमन के द्वारा प्राण को मस्तक में इस्थापित करके परमात्मा संबंधी योगधारना में इस्थित होकर जो पुरुष ओम इस एक अक्षर रूप ब्रह्म को उचारन करता हुआ और उसके अर्थ स्वरूप मुझ निर्गुन ब्रह्म का चिंतन करता हुआ शरीर को त्याग कर जाता है वो पुरुष परमगती को प्राप्त होता है हे अर्जुन जो पुरुष मुझ में अननिचित्त होकर सदाही निरंतर मुझ पुरुष ओत्तम को इस्मरन करता है उस नित्ते निरंतर मुझ में युक्त हुए योगी के लिए मैं सुलब हूँ अर्थात उसे सहजी प्राप्त हो जाता हूँ परम सिद्धी को प्राप्त महत्माजन मुझे को प्राप्त होकर दुखों के घर एवं शन भंगुर पुनर जन्म को नहीं प्राप्त होते है एर्जुन ब्रह्म लोग प्रियत्न सब लोग पुर्णावरती हैं परंतु हे कुंति पुत्र मुझे को प्राप्त होकर पुनर जन् और ये सब ब्रह्मादी के लोग काल के द्वारा सिमित होने से अनित्य हैं ब्रह्मा का जो एक दिन उसको एक हजार चतुर गीत की अवधी वाला और रात्री को भी एक हजार चतुर गीत की अवधी वाली जो पुरुश तत्य से जानते हैं वे योगी जनकाल के तत्त को जानने वाले हैं संपून चराचर भूत गन ब्रह्मा के दीन के प्रवेशकाल में अव्यक्त से अर्थात ब्रह्मा के सुक्षम सरीर से उत्पन्य होते हैं और ब्रह्मा की रात्री के प्रवेशकाल में उस अव्यक्त नामक ब्रह्मा के सुक्षम स रात्री के प्रवेशकाल में लीन होता है और दीन के प्रवेशकाल में फिर उत्वन होता है। उस अव्यक्त से भी अती परे दूसरा अर्थात विलक्षन जो सनातन अव्यक्त भाव है वो परम दिव्य पुरुष सब भोतों के नश्ट होने पर भी नश्ट नहीं होता। जो अव्यक्त अक्षर इस नाम से कहा गया है उसी अक्षर नामक अव्यक्त भाव को परमगती कहते हैं तिथा जिस सनातन अव्यक्त भाव को प्राप्त होकर मनुष्वार्पस नहीं आते वो मेरा परमधाम है ये पार्थ जिस परमात्मा के अंतरगत सर्व भूत है और जिस सचिदानंद घन परमात्मा से या समस्त जगत परिपोर्न है वो सनातन अव्यक्त परम पुरुष्व तो अनन्य भक्ती से ही प्राप्त होने योग्य है हे अरजुन जिस काल में शरीर त्याग कर गए वे योगी जन तो वापस नो लोटने वाली गती को और जिस काल में गए वे वापस लोटने वाली गती को ही प्राप्त होते हैं उस काल को अर्थात दोनों मार्गों को कहूंगा जिस मार्ग में जोतिर मैं अगनी अभिमानी देवता है दिन का अभिमानी देवता है शुक्ल पक्ष का अभिमानी देवता है और उत्रायन के छे महिनों का अभिमानी देवता है उस मार्ग में मरकर गए हुए ब्रह्म विक्ता योगी जन उप्युक्त देवताओं परषिनायन के छे महनों का अभिमानी देवता है, उस मार्ग में मरकर गया हुआ सकाम कर्म करने वाला योगी, उपयुक्त देवताओं द्वारा कर्म से ले गया हुआ, चंद्रमा की जोती को प्राप्त होकर स्वर्ग में अपने शुबकर्मों का फल भूक कर वापस आता है, उस परमगती को प्राप्त होता है और दूसरे के द्वारा गया हुआ फिर वापस आता है अर्थात जन्मिर्ट्यू को प्राप्त होता है हे पार्थ इस प्रकार इन दोनों मार्गों को तत्त से जानकर कोई भी योगी मोहित नहीं होता इस कारण ही अर्जुन तू सब काल में सम बुद्धी रूप योग से युक्त हो अर्थात निरंतर मेरी प्राप्ती के लिए साधन करने वाला हो योगी पुरुष इस रहस्य को तत्य से जानकर वेदों के पढ़ने में तथा यग तप और दानादी के करने में जो पुन्य फल कहा है उन सब को निसंदे उलंगन कर जाता है और सनातन परंब्रम को प्राप्त होता है श्रीमत भागवत गीता अध्याय नौ राज विद्या राज गोही योग श्री भगवान बोले तुझ दोश द्रिष्टी रहित भक्त के लिए इस परम गोपनिये विज्ञान सहित ग्यान को पुना भलिभाती कहूंगा जिसको जानकर तो दुख रूप संसार से मुक्त हो जाएगा यह विज्ञान सहित ग्यान सब विद्याओं का राजा सब गोपनियों का राजा अति पवित्र अति उत्तम प्रतक्ष फलवाला धर्म युक्त साधन करने में बड़ा सुगम और अविनाशी है हे परम तप इस उप्युक्त धर्म में श्रद्धा रहित पुरुष मुझ को नप्राप्थ होकर मिर्ट्यू रूप संसार चक्र में भ्रमन करते रहते हैं मुझ निराकार परमात्मा से यह सब जगत जल से बरफ के सद्रिस परिपोर्न है और सब भूत मेरे अंतरगत संकल्प के आधार इस्थित है किन्तु वास्तब में मैं उनमें इस्थित नहीं हूँ वे सब भूत मुझ में इस्थित नहीं है किन्तु मेरी इस्वरिय योग शक्ती को देख कि भूतों का धारन पोशन करने वाला और भूतों को उत्पन करने वाला भी मेरा आत्मा वास्तब में भूतों में इस्थित नहीं है जैसे आकाश से उत्पन सरवत्र विचरने वाला महान वायू सदा आकाश में ही इस्तिर है वैसे ही मेरे संकल्प द्वारा उत्पन्य होने से समपोर्न भोत मुझ में इस्तित है ऐसा जान हे अर्जुन, कल्पों के अंत में सब भूत मेरी प्रकृती को प्राप्त होते हैं, अर्थात प्रकृती में लेन होते हैं और कल्पों के आदी में उनको मैं फिर रचता हूँ, अपनी प्रकृती को अंगिकार करके सुभाव के बल से परतंत्र हुए इस संपूर्ण भूत समु को बार बार उनके कर्मों के अनुसार रचता हूं हे अर्जुन उन कर्मों में आसकती रहित और उदासीन के सद्रिस इस्थित मुझ परमात्मा को वे कर्म नहीं बानते हे अर्जुन मुझ अधिस्ठाता के संकाश से प्रकृती चराचर सहित सर्व जगत को रचती है और इस हे के महान इस्वर को तुछ समझते हैं अर्थात अपनी योग माया से संसार के उद्धार के लिए मनुष रूप में विचरते हुए मुझ परमेस्वर को साधारन मनुष मानते हैं वे विर्थ आशा, विर्थ कर्म और विर्थ ज्यान वाले विचिप्त चित, अज्यानी जन, रा नाश रहित, अक्षर स्वरूप जानकर अनन्य मन से युक्त होकर निरंतर भजते हैं वे द्रिध निश्चेवाले भक्त जन, निरंतर मेरे नाम और गुनों का किर्टन करते हुए तथा मेरी प्राप्ति के लिए यतन करते हुए और मुझ को बार बार प्रनाम करते हुए इन भव से पूजन करते हुए भी मेरी उपासना करते हैं और दूसरे मनुष बहुत प्रकार से इस्थित्मुझ विराट स्वरूप परमेस्वर की प्रिथक भव से उपासना करते हैं क्रतु मैं हुँ यग्य मैं हुँ सुधा मैं हुँ औशधी मैं हुँ मंत्र मैं हुँ घृत मैं हुँ अगनी मैं हुँ और हवन रूप क्रिया भी मैं ही हुँ इस संपोर्न जगत का धाता अर्थात धारन करने वाला एवं कर्मों के फल को देने वाला पिता माता पिता माह जानने योग्य पवित्र ओमकार तथा रिग वेद साम वेद और ये जुरुवेद भी मैं ही हूँ प्राप्त होनी योग परमधाम भरन पोशन करने वाला सबका स्वामी सुभा शुब का देखने वाला सबका वासस्थान शरन लेने योगे प्रत्यूपकार नो चाहकर हित करने वाला सबकी उत्पती प्रलाय का हेतू, इस्थिती का आधार, निधान और अविनाशी कारण भी मैं ही हूँ मैं ही सुरी रूप से तपता हूँ, वर्शा का आकर्शन करता हूँ और उसे बरसाता हूँ हे अर्जुन मैं ही अम्रित और मृत्यु हूँ और सत असत भी मैं ही हूँ तीन वेदों में विधान किये वे सकाम करमों को करने वाले सोम रस को पीने वाले पाप रहित पुरुश मुझे को यगों के द्वारा पूज कर स्वर्ग की प्राप्ति चाहते हैं वे पुरुष अपने पुन्यों के फल रूप स्वर्ग लोग को प्राप्त होकर स्वर्ग में दिव्य देवताओं के भोगों को भोगते हैं वे उस विशाल स्वर्ग लोग को भोग कर पुन्य छिन होने पर मृत्यों लोग को प्राप्त होते हैं इस प्रकार स्वर्ग के साधन रूप तीनों वेदों में कहे हुए सकाम कर्म का आश्रा लेने वाले और भोगों की कामना वाले पुरुष बार बार आवागवन को प्राप्त होते हैं अर्थात पुनि के प्रभाव से स्वर्ग में जाते हैं और पुनि छिन होने पर मिर्ति लोक में आते हैं जो अनन्य प्रेमी भक्त जन मुझ पर में स्वर्ग और निरंतर चिंतन करते हुए निश्काम भाव से भजते हैं उन नित्य निरंतर मेरा चिंतन करने वाले पुरुशों का योग छेम मैं स्वैम प्राप्त कर देता हूँ हे अर्जुन यद्यपी श्रद्धा से युक्त जो सकाम भक्त दूसरे देवताओं को पूजते हैं वे भी मुझको ही पूजते हैं किन्तु उनका वो पूजन और विधी पुर्वक अर्थात अज्यान पुर्वक है क्योंकि संपोर्ण यगों का भुक्ता और स्वामी भी मैं ही हूँ परंतु वे मुझ परमिस्वर को तत्य से नहीं जानते इसी से गिरते हैं अर्थात पुनरजन को प्राप्त होते हैं देवताओं को पूजने वाले देवताओं को प्राप्त होते हैं पितरों को पूजने वाले पितरों को प्राप्त होते हैं भूतों को पूजने वाले भूतों को प्राप्त होते हैं उस शुद्य बुद्धी निशकाम प्रेमी भक्त का प्रेम पुर्वक अरपन किया हुआ वह पत्र पुषपादी में सगुन रूप से प्रकट होकर प्रीती सहित खाता हूँ. हे अरजुन तुझ जो कर्म करता है जो खाता है जो हवन करता है जो दान देता है और जो तब करता है वो सब मेरे अरपन कर। और न प्रिये है परन्तु जो भक्त मुझको प्रेम से भजते हैं वे मुझ में हैं और मैं भी उनमें प्रितक्ष प्रकट हूँ. यदि कोई अतिशय दूराचारी भी अनन भाव से मेरा भक्त होकर मुझको भजता है तो वो साधू ही मानने योग्य है क्योंकि वो यथार्थ निश्चे वाला है. अर्थात उसने भलिभाती निश्चे कर लिया है कि परमिस्वर के भजन के समान अन्य कुछ भी नहीं है वो शिग्र ही धर्मात्मा हो जाता है और सदा रहने वाली परमशांती को प्राप्त होता है. हे अर्जुन तु निश्चे पुर्वक सत्य जान की मेरा भग्त नस्ट नहीं होता हे अर्जुन इस्तरी वैश शुद्रत था पाप योनी चांड डाला दी जो कोई भी हो वे भी मेरे शरन होकर परमगती को प्राप्त होते हैं फिर इसमें तो कहना ही क्या जो पुन्य शील चैंड वाजर्शी भग्त जन मेरी शरन होकर परमगती को प्राप्त होते हैं इसलिए तुम सुखरहित और च्छन भंगुर्ण इस मनुष्य lol को प्राप्त होकर निरध़त मेरा भजन मुझे में मन वाला हो मेरा भक्त बन मेरा पूजन करने वाला हो मुझे को प्रणाम कर इस परकार आत्मा को मुझे में नियुक्त करके मेरे परायन होकर तु मुझे को ही प्राप्त होगा श्रीमत भागवत गीता अध्याय दस विभूती योग गीता नहीं है स्री वाशुदेव कहते हैं कि मैं देवताओं तथा महरशियों का आदी कारण हूँ जो मुझे अजन्मा अनादी और इस्वरूप जानता है वो सब पापों से मुक्त हो जाता है सबकी उत्पती का कारण मैं ही हूँ और जुन द्वारा विभूती तथा योग शक्ती देखने की इच्छा प्रकट करने पर स्री वाशुदेव द्वारा दिवी विभूतियों को दिखाया जाता है श्री भगवान बोले हे महाबाहो फिर भी मेरे परम रहस और प्रभाय युक्त वचन को सुन जिसे मैं तुझ अतिशे प्रेम रखने वाले के लिए हित्ट की इच्छा से कहूंगा मेरी उत्पती को अर्थात लेला से प्रकट होने को न देवता लोग जानते और न महर्शी जन ही जानते हैं क्योंकि मैं सब प्रकार से देवताओं का और महर्शियों का भी आदी कारण हूं जो मुझको अजन्मा अर्थात वास्तव में जन्म रहित अनादी और लोकों का महान इस स्वर्तत्य से जानता है वो मनुष्यों में ज्यानवान पुरुष संपोर्न पापों से मुक्त हो जाता है निश्य करने की शक्ती यथार्थ ज्यान अमोधता शमा सत्य इंद्रियों का वश्मिकरना मन का निग्र तथा सुख दुख उत्पती प्रलय और भै अभै तथा अहिंसा समता संतोष तप दान किर्थी और अपगरिती ऐसे ये प्राणियों के नाना प्रकार के भव मुझसे ही होते हैं सात महर्शी जन चार उनसे भी पुर्व में होने वाले संकादी तथा स्वैम भुव आदी चौदा मनू ये मुझ में भव वाले सब के सब मेरे संकल्प से उत्पन हुए हैं इनकी संसार में ये संपुन प्रजा है जो पुरुष मेरी इस परमेस्वर रूप विभूती को योग शक्ती को तत्य से जानता है वो निश्चल भक्ती यूग से यूग्त हो जाता है इसमें कुछ भी शंशा नहींगी मैं वासुदेव ही संपुन जगत की उत्पती का कारण हूँ और मुझसे ही सब जगत चेश्टा करता है इस प्रकार समझकर श्रद्धा और भक्ती से यूग्त बुद्धी मान भक्त जन मुझ परमेस्वर को ही निरंतर भजते हैं निरंतर मुझ में मन लगाने वाले और मुझ में ही प्रानों को अरपन करने वाले भक्त जन मेरी भक्ती की चर्चा के द्वारा आपस में मेरे प्रभाव को जानते हुए तथा गुन और प्रभाव सहित मेरा कथन करते हुए ही निरंतर संतुष्ट होते हैं और मुझ वासु ग्यान रूप योग देता हूं जिससे वे मुझको ही प्राप्त होते हैं। वैसे ही देवर्शी नारत तथा असित और देवल रिशी तथा महर्शी व्यास भी कहते हैं। इसलिए आप ही उन सभी दिवे विभूतियों को संपोन्ता से कहने में समर्थ हैं। जिन विभूतियों के द्वारा आप इन सब लोकों को व्याप्त करके इस्थित हैं। हे योगेश्वर मैं किस प्रकार निरंतर चिंतन करता हुआ आपको जानू और हे भगवन आप किन किन भावों में मेरे द्वारा चिंतन करने योगी हैं। हे जनारदन अपनी योग शक्ति को और विभूति को फिर भी विस्तार पुरवक कहिए क्योंकि आपके अमरित वयवचनों को सुनते हुए मेरी त्रिप्ती नहीं होती अर्थात सुनने की उतकंठा बनी ही रहती है। श्री भगवान बोले हे कुरोश्रिष्ट अब मैं जो मेरी दिव विभूतियां हैं उनको तेरे लिए प्रधानिता से कहुँगा क्योंकि मेरे विस्तार का अंत नहीं है। हे अर्जुन मैं सब भोतों के हिर्दय में इस्थित सब का आत्मा हूँ तथा संपोर्न भोतों का आदी, मध्य और अंत भी मैं ही हूँ। मैं अधिती के बाड़ा पुत्रों में विष्णू और जोतियों में किर्णों वाला सुर्य हूँ। तथा मैं उन्चास वायू, देवताओं का तेज और नक्षत्रों का अधिपती चंद्रमा हूँ। मैं वेदों में सामवेद हूँ, देवों में इंद्र हूँ, इंद्रियों में मन हूँ और भूत प्रानियों की चेतना अरथात जीवन शक्ती हूँ। मैं एकादश रुद्रों में शंकर हूँ और यक्ष तथाराक्षसों में धनका स्वामी कुवेर हूँ मैं आठ वसों में अगनी हूँ और शिखर वाले परवतों में सुमेरू परवत हूँ पूरोहितों में मुख्या विरस्पती मुझको जान, हे पार्त, मैं सेनापतियों में इसकंद और जलाशयों में समुद्र हूँ मैं महर्ष्यों में भ्रिगू और शब्दों में एक अक्षर अर्थात ओमकार हूँ सब प्रकार के यगों में जब यग और इस्थिर रहने वालों में हिमालाय पहार हूँ मैं सब रिक्षों में पीपल का रिक्ष, दिवर्षियों में नारद मुनी, गंधर्वों में चित्ररत और सिद्धों में कपिल मुनी हूँ घोरों में अम्रित के साथ उत्पन होने वाला उच्चे श्रवा नामा घोरा श्रिष्ट हाथियों में एरावत नामा खाथी और मनुश्यों में राजा मुझको जान मैं शास्त्रों में बज्र और गौवों में कामधेनू हूँ सास्त्रोक्त रिती से संतान की उत्पती का हेतु कामदेव हूँ और सर्पों में सर्पराज वासुकी हूँ मैं नागों में शेसनाग और जल्चरों का अधिपती वरुन देवता हूँ और पित्रों में अयर्मा नामक पितर तथा शासन करने वालों में यमराज मैं हूँ मैं दैत्यों में प्रलाद और गन्ना करने वालों का समय हूँ तथा पशुओं में मिर्गराज और पक्षियों में मैं गरुर हूँ मैं पवित्र करने वालों में वायू और शस्त्रधारियों में श्री राम हूँ तथा मच्रियों में मगर हूँ और नदियों में श्री भगिरती गंगाजी हूँ हे अरजुन श्रिष्टियों का आदी और अंति तथा मध्धी भी मैं ही हूँ मैं विद्याओं में अध्यात में विद्या अर्थात ब्रह में विद्या और परस पर विवाद करने वालों का तत्य निर्नाई के लिए किया जाने वाला वाद हूँ मैं अक्षरों में आकार हूँ और समासों में दूंद नामक समास हूँ अक्षय काल अर्थात काल का भी महा काल तथा सब और मुख वाला विराठ स्वरूप सब का धारन पोशन करने वाला भी मैं ही हूँ मैं सब का नाश करने वाला मृत्यू और उत्पन्य होने वाला उत्पती हेतू हूँ तथा इस्त्रियों में कृति, श्री, वाक, इस्मृति, मेगा, गृति और शमा हूँ, तथा गायन करने योग, शृतियों में मैं ब्रहत्साम और चंदों में गायत्री चंद्र हूँ, तथा महिनों में मागशिस और रितों में वसंत मैं हूँ, मैं छल करने वालों में जुआ और प्रभव शाली पुरोशों का प्रभव हूँ, मैं जीतने वालों का विजय हूँ, निश्चय करने वालों का निश्चय और सात्विक पुरोशों का सात्विक भव हूँ व्रिश्नी वंशियों में वासुदेव अर्थात मैं स्वैम तेरा सखा पांडों में तनंजय अर्थातों मुनियों में वेदिव्यास और कवियों में शुक्राचारी कवी मैं ही हूँ मैं दमन करने वालों का दंड अर्था दमन करने की शक्ती हूँ, जीतने की इच्छा वालों की निती हूँ, गुप्त रखने योगे भावों का रक्षक मौन हूँ और ग्यान वालों का तत्य ग्यान मैं ही हूँ, और हे अरजुन जो सब भूतों की उत्पती का कारण है वो भी मैं ही हूँ क्योंकि ऐसा चर और अचर कोई भी भूत नहीं है जो मुझसे रहित हो है परमतप मेरी दिवी भी भूतियों का अंत नहीं है मैंने अपनी विभूतियों का यह विस्तार तो तेरे लिए एक देश से अर्थात संछेप से कहा है जो जो भी विभूति युक्त अर्थात एस्वर्य युक्त कांती युक्त और शक्ती युक्त वस्तू है उस उसको तुम मेरे तेज के अंश की अभिविक्ती जान अत्वा है अर्जुन इस बहुत जानने से तेरा क्या प्योजन है मैं इस संपूर्ण जगत को अपनी योग शक्ती के एक अंश मात्र सिधारन करके इस्थित हूँ श्रेमत भागवत गीता अध्याए 11 विश रूप दर्सन योग अर्जुन बोले मुझ पर अनुग्रह करने के लिए आपने जो परम गोपनिय अध्यात्म विश्यक वचन अर्थात उपदेश कहा उससे मेरा या अज्यान नश्ट हो गया है क्योंकि है कमलनेत्र मैंने आपसे भूतों की उत्पती और प्रलाय विस्तार पुर्वक सुने हैं तथा आपकी अविनाशी महमा भी सुनी है हे परमेश्वर आप अपने को जैसा कहते हैं या ठीक ऐसा ही है परंतु हे पुरुश उत्म आपके ग्यान एस्वरी शक्ती बल वीर्य और तेज से युक्त एस्वरी रूप को मैं प्रतक्ष देखना चाहता हूँ हे प्रभु यदि मेरे द्वारा आपका वह रूप देखा जाना शक्य है ऐसा आप मानते हैं तो हे योगेश्वर उस अविनासी स्वरूप का मुझे दर्शन कराईए श्री भगवान बोले हे पार्त अब तु मेरे सैक्रों हजारों नाना प्रकार के और नाना वर्न तथा नाना आकरती वाले अलोकिक रूपों को देखे भरतवन श्री अर्जुन तु मुझ में आदित्यों को अर्थात अदिती के 12 पुत्रों को 8 वसों को 11 रुद्रों को दोनों असुनी कुमारों को और 49 मरुत गनों को देख तथा और भी बहुत से पहले ना देखे वे अश्र मेरूपों को देख हे अर्जुन अब इस मेरे शरीर में एक जगा इस्थित चराचर सहित संपोर्न जगत को देख तथा और भी जो कुछ देखना चाहता हो सो देख परन्तु मुझको तु इन अपने प्राकरत नित्रों द्वारा देखने में सनी संदे समर्थ नहीं है इसलिए मैं तुझे दिव्य और अलोकिक रक्षू देता हूँ इससे तु मेरी इस्वर्य योग शक्ति को देख संजय बोले हे राजन महायोगे स्वर और सब पापों के नाश करने वाले भगवान ने इस प्रकार कहकर उसके पश्चात अरजुन को परम एस्वरी युक्त दिवी स्वरूप दिखलाया अनेक मुख और नित्रों से युक्त अनेक अद्भुद दर्शनों वाले बहुत से दिवी भुशनों से युक्त और बहुत से दिवी शस्त्रों को हाथों में उठाये वे दिवी माला और वस्त्रों को धारन किये वे और दिवी गंद का सारे शरीर में लेप किये वे सब प्रकार के आश्चरियों से युक्त, सीमा रहित और सब और मुख किये विराट स्वरूप परमदे परमिस्वर को अर्जुन ने देखा आकाश में हजार सुरियों के एक साथ उदै होने से उत्पन जो प्रकाश हो वो भी उस विश्वरूप परमात्मा के प्रकाश के सद्रिस कदाचित ही हो पांडू पूत्र अर्जुन ने उस समय अनेक प्रकार से विभक्त अर्थात प्रिथक प्रिथक संपोर्ण जगत को देवों के देव श्री वासु देव भगवान के उस शरीर में एक जगह इस्थित देखा उसके अनंतर वे आश्र से चकित और पुलकित सरीर अर्जुन प्रकाश में विश्वरु परमात्मा को श्रधा भक्ती सहित सिर से प्रिनाम करके हाथ जोरकर बोले अरजुन बोले, हे देव, मैं आपके शरीर में संपुर्ण देवों को तथा अनेक भूतों के समुदाय को, कमल के आसन पर विराजित ब्रह्मा को, महादेव को और संपुर्ण रिश्यों को तथा दिव्य सर्पों को देखता हूं हे संपुर्ण विश्व के स्वामिन, आपको अनेक भुजा, पेट, मुक और नित्रों से युक्त तथा सब और से अनन्त रूपों वाला देखता हूं, हे विश्व रूप, मैं आपके न अन्त को देखता हूं, न मद्ध को और न आदी को ही, आपको मैं मुकुट युक्त, ग सदा युक्त और चक्र युक्त, तथा सब और से प्रकाशमान, तेज के पुझ, प्रजलित अगनी और सुरी के सद्रिस, जोतिर युक्त, कठिंता से देखे जाने युग्य, और सब और से अप्रमय स्वरूप देखता हूं, आप ही जानने योग्य, परम अक्षर, अर्था परम ब्रह्म परमात्मा हैं, आप ही इस जगत के परम आश्रा हैं, आप ही अनाधी धर्म के रक्षक हैं, और आप ही अविनाशी सनातन पुरुष हैं, ऐसा मेरा मत है। तथा सब दिसाएं एक आपसे ही परिपोर्ण है तथा आपके इस अलोकिक और भेंकर रूप को देखकर तीनों लोग अतिव्यथा को प्राप्त हो रहे हैं वे ही देवताओं के समू आप में प्रवेश करते हैं और कुछ भैभीत होकर हाथ जोरे आपके नाम और गुनों का उ करते हैं जो ग्यारा रुद्र और बारा आदिते तथा आठ वसू सांधि गन विश्वदेव असुनी कुमार तथा मरुद गन और पित्रों का समूदाय तथा गंधर्व यक्ष राक्षस और सिद्धों के समूदाय हैं वे सब ही सब ही विस्मित होकर आपको देखते हैं ये व्यक्ष रहे हैं तथा मैं भी व्यक्ष हो रहा हूँ क्योंकि है विश्णु आकाश को और सपर्श करने वाले देदिप्यमान अनेक वर्णों से युक्त तथा फैलाय हुए मुख और प्रकाश मान विशालनेत्रों से युक्त आपको देखकर भैभीत अंतर करन वाला मैं धीरज और शांती नहीं पाता हूँ दाढ़ों के कारण विक्राल और प्रलाय काल की अगनी के समान प्रज्वलित आपके मुखों को देखकर मैं दिशाओं को नहीं जानता हूँ और सुख भी नहीं पाता हूँ इसलिए हे देवेस हे जगन निवास आप प्रसन हूँ वे मुदाय सहीत आप में प्रवेश कर रहे हैं और भिश्म पितामा द्रोनाचारी तथा वकर्ण और हमारे पक्ष के भी प्रधान युद्ध्याओं के सहीत सब के सब आपके दाढ़ों के कारण विक्राल भैनक मुखों में बड़े वेग से दौरते वे प्रवेश कर रहे हैं और समुद्र में प्रवेश करते हैं वैसे ही वे नरक लोग के वीर भी आपके प्रजुलित मुखों में प्रवेश कर रहे हैं जैसे पतंग मोह वस्नष्ट होने के लिए प्रजुलित अगनी में अतिवेग से दौरते वे प्रवेश करते हैं वैसे ही ये सब लोग भी अपने न आपके मुखों में अतिवेग से दौरते वे प्रवेश कर रहे हैं। आपकी प्रवर्ती को नहीं जानता। ये सब शूरविर पहले ही से मेरे द्वारा मारे हुए हैं। हे सव साचिन तू तो केवल निमित मात्र बन जा द्रोनाचार और भिस्म पितामा तथा जैदरत और कर्ण तथा और भी बहुत से मेरे द्वारा मारे विशूर बिर युद्धाओं को तू मार भै मत कर नी संदे तू युद्ध में वैरियों को जीतेगा इसलिए युद्ध कर संजय बोले केशब भगवान के इस बचन को सुनकर मुकुट धारी अर्जुन हाथ जोर कर कापता हुआ नमस्कार करके फिर भी अत्यंत भैभीत होकर प्रणाम करके भगवान श्री कृष्ण के पृति गदगदवानी से बोले अर्जुन बोले हे अंतर्यामिन यह योगी ही है कि आपके नाम गुन और प्रभव के कृति से जगत अतिहर्शित हो रहा है और अनुराग को भी प्राप्त हो रहा है तथा भैभीत राक्षस लोग दिशाओं में भाग रहे हैं और सब सिद्ध गनों के समुदाय नमस्कार क जो सत असत और उन से पड़े अक्षर अर्था सचिदानंद गन ब्रह्म हैं वो आप ही हैं आप आदी देव और सनातन पुरुष हैं आप इस जगत के परम आश्रय और जानने वाले तथा जानने योग और परमधाम हैं हे अनंतरूप आप से यह सब जगत व्याप्त अर्थ के भी पिता हैं आपके लिए हजारों बार नमशकार नमशकार हो आपके लिए फिर भी बार बार नमशकार नमशकार हे अनंत सामर्थ वाले आपके लिए आगे से और पीछे से भी नमशकार हे सरवात्म आपके लिए सब और से ही नमशकार हो क्योंकि अनंत प्राकर्म शाली आप समस्त संसार को व्याब्त किये हुए हैं, इससे आप ही सर्वरूप हैं, आपके इस प्रभाव को नो जानते हुए, आप मेरे सखा हैं, ऐसा मान कर प्रेम से अत्वा प्रमाद से भी मैंने हे क्रिश्न हे यादव हे सके, इस प्रकार जो कुछ बिना सोचे समझे हठात कहा ह और हे अच्चुत आप जो मेरे द्वारा विनोध के लिए विहार, शया, आसन और भोजनादी में अकेले अत्वा उन सखाओं के सामने भी अपमानित किये गए हैं, वो सब अपराद और प्रमे स्वरूप अर्थात अचिंत प्रभाव वाले आप से मैं शमा करवाता हूं, हे अनुपम प्रभाव वाले तीनों लोकों में आपके समान भी दूसरा कोई नहीं है, फिर अधिक तो कैसे हो सकता है, अतेव हे प्रभू, मैं शरीर को भली भाती चरनों में निवेदित कर प्रनाम करके इस्तुती करने योग्य, आप इस स्वर को प्रसं होने के लिए प्र मैं पहले नौ देखे हुए आपके इस आश्चर में रूप को देखकर हर्शित हो रहा हूँ और मेरा मन भैसे अतिव्याकुल भी हो रहा है, इसलिए आप उस अपने चतरभुज विश्णु रूप को ही मुझे दिखलाईए, हे देवेज, हे जगनिवास प्रसं होईए, मै वैसे ही आपको मुकुट धारन किये वेत था, गदा और चक्र हाथ में लिए वे देखना चाहता हूँ, इसलिए हे विश्णु सरूप, हे सहस्त्रभाहु, आप उसी चतरभुज रूप से प्रकट होईए, श्री भगवान बोले, हे अर्जुन, अनुग्रह पुर्वक मैंन अपनी योग शक्ती के प्रभौ से यह मेरा परम तेजो में सबका आदी और सीमा रहित विराट रूप तुझको दिखलाया है, जिसे तेरे अतरिक्त दूसरे किसी ने पहले नहीं देखा था, हे अर्जुन, मनुष्य लोक में इस प्रकार विश्व रूप वाला, मैं न वे कूलता नहीं होनी चाहिए, और मूड भौ भौ भी नहीं होना चाहिए, तुम भाय रहित और प्रिती युक्त मन वाला होकर, उसी मेरे इस शंक चक्रगदा पदम युक्त चतुर्भुज रूप को फिर देख, संजय बोले, वासुदे भगवान ने अर्जुन के प्रती इस प्रकार कहकर, फिर वैसे ही अपने चतुर्भुज रूप को दिखलाया, और फिर महत्मा श्री कृष्ण ने सौमे मूर्ती होकर, इस भाय भीत अर्जुन को धीरज दिया, अर्जुन बोले, हे जनारदर, आपके इस अती शांत मनुष रूप को देखकर, अब मैं इस्थिर चित हो गया हूं, और अपनी स्वभाविक इस्थिती को प्राप्त हो गया हूं, श्री भगवान बोले, मेरा जो चतुर्भुज रूप तुमने देखा है, यह सुदर्श है, अर्थात इसके दर्शन बड़े ही दुरलव हैं, देवता भी सदा इस रूप के दर्शन की आका चांग्शा करते रहते हैं, जिस प्रकार तुमने मुझे को देखा है, इस प्रकार चतुर्भुज रूप वाला, मैं न वेदों से, न तप से, न दान से, और न यग से ही देखा जा सकता हूं, परंतु हे परमतप अर्जुन, अनन्य भक्ति के द्वारा, इस प्रकार चतु से जानने के लिए, तथा प्रवेश करने के लिए, अर्थात एकी भौ से प्राप्त होने के लिए भी शक्य हूं, ये अर्जुन, जो पुरुष केवल मेरे ही लिए संपोन करतवी कर्मों को करने वाला है, मेरे परायन है, मेरा भक्त है, आशक्ती रहित है, और संपोन भूत प्रानियों में बैड़ भाव से रहित है वो अनन्य भक्ति युक्त पुरुष मुझको ही प्राप्त होता है श्रीमत भागवत गीता अध्याय बारा भक्ति योग अरजुन बोले जो अनन्य प्रेमी भक्ति जन पुर्वक्त प्रकार से निरंतर आपके भजन ध्यान में लगे रहकर आप सगुन रूप पर में स्वर को और दूसरे जो केवल अविनासी सचिदानंद गन निराकार ब्रम को ही अति श्रेष्ट भाव से भजते हैं उन दोनों प भक्ति जन अतिशे श्रेष्ट श्रद्धा से युक्त होकर मुझ सगुन रूप पर में स्वर को भजते हैं वे मुझको योगियों में अति उत्तम योगी मानी हैं परन्तु जो पुरुष इंद्रियों के समोदाय को भली प्रकार वर्ष में करके मन बुद्धी से परे संपूर्ण भूतों के हित्मेरत और सब में समान भाव वाले योगी मुझको ही प्राप्त होते हैं उन सचीदा अनंदगन निराकार ब्रह्म में आसक्त चित वाले पुरुषों के साधन में परिश्रम विशेस हैं क्योंकि देहा भी मानियों के द्वारा अव्यक्त विश्य दुख पुर्वक प्राप्त की जाती हैं परंतु जो मेरे परायन रहने वाले भक्त जन संपूर्ण कर्मों को मुझ में अरपन करके मुझ सगुन रूप परमेस्वर को ही अनन्य भक्ती योग से निरंतर चिंतन करते वे भजते हैं हे अरजुन उन मुझ में चित लगाने वाले प्रेमी भक्तों का मैं शिग्र ही मिर्त्यू रूप संसार समुंदर से उधार करने वाला होता हूँ मुझ में मन को लगा और मुझ में ही बुद्धी को लगा इसके उपरांत तु मुझ में ही निवास करेगा इसमें कुछ भी चल्चा नहीं है यदि तू मन को मुझ में अचल स्थापन करने के लिए समर्थ नहीं है तो हे अर्जुन अभ्यास रूप योग के द्वारा मुझ को प्राप्त होने के लिए इच्छा कर यदि तू उप्युक्त अभ्यास में भी असमर्थ है तो केवल मेरे लिए कर्म करने के ही परायन हो जा इस प्रकार मेरे निमित कर्मों को करता हुआ भी मेरी प्राप्ती रूप सिध्धी को ही प्राप्त होगा यदि मेरी प्राप्ती रूप योग के आश्रित होकर उप्युक्त साधन को करने में भी तू असमर्थ है तो मन बुद्धी आदी पर विजय प्राप्त करने वाला होकर सब कर्मों के फल का त्याग कर मर्म को नौ जान कर किये वे अभ्यास से ज्ञान श्रिष्ट है ज्ञान से मुझ पर मिस्वर के स्वरूप का ध्यान श्रिष्ट है और ध्यान से भी सब कर्मों के फल का त्याग श्रिष्ट है क्योंकि त्याग से तत्काल ही परम शानती होती है जो पुरुष सब भूतों में द्वेश भौ से रहित स्वार्थ रहित सबका प्रेमी और हेतू रहित दयालू है तथा ममता से रहित अहंकार से रहित सुक दुखों की प्राप्ती में सम और शमावान है अर्थात अपराद करने वालों को भी अभय देने वाला है तथा जो योगी निरंतर संतुष्ट है मन इंद्रियों सहित चरीर को वर्ष में किये हुए है और मुझमें दृर्ज निश्चय वाला है वो मुझमें अर्पन किये हुए मन बुद्धिवाला मेरा भक्त मुझको प्रिये है जिससे कोई भी जीव द्वेग को प्राप्त नहीं होता और जो स्वैम भी किसी जीव से उद्वेग को प्राप्त नहीं होता तथा जो हर्ष, अमर्ष, भय और उद्वेगादी से रहित है वो भक्त मुझको प्रिये है, जो पुरुष आकांग्षा से रहित, बाहर भीतर से शुद्ध, चतुर पक्षपात से रहित और दुखों से चूटा हुआ है, वो सब आरंभों का त्यागी मेरा भक्त मुझको प्रिये है, जो न कभी हर्शित होता है, न द्वेश करता है, न श शुब और अशुब संपूर्ण कर्मों का त्यागी है, वो भक्ती युप्त मुझको प्रिये है, जो शत्रू, मित्र में और मान अपमान में सम है, तथा सर्दी गर्मी और सुख दुखादी द्वंदों में सम है, और आशक्ती से रहित है, जो निंदा, इस तुतियों को सम समझने वाला मननशील और जिस किसी प्रकार से भी शरीर का निर्वा होने में सदा ही संतुष्ट है और रहने के स्थान में ममता और आसक्ती से रहित है, वो इस्थिर बुद्धी भक्ती मान पुरुष मुझको प्रिये है, परंतु जो श्रद्धा युप्त पुरुष मेरे परायन होकर इस उपर कहे वे धर्म में अम्रित को निश्काम प्रेम भौ से सेवन करते हैं, वे भक्त मुझको अतिशय प्रिये हैं श्रीमत भागवत गीता अध्याए 13 चत्र चत्रगी योग होता है श्री भगवान बोले हे अरजुन यह शरीर चत्र इस नाम से कहा जाता है और इसको जो जानता है उसको चत्रगी इस नाम से उसके तत्व को जानने वाले ज्यानी जन कहते हैं हे एरजुन तु सब शेत्रों में शेत्रग्य अर्था जीवात्मा भी मुझे ही जान और शेत्र शेत्रग्य को अर्था विकार सहित प्रकृति का और पुरुष का जो तत्य से जानना है वो ग्यान है ऐसा मेरा मत है वह छेत्र जो और जैसा है तथा जिन विकारों या छेत्र और छेत्रग का तत्थ विशियों दोारा बहुत प्रकार से कहा गया है और विविध वेद मंत्रों दोारा भी विभाग पूरवक कहा गया है तथा भली भाती निश्चित किये हुए युक्ती युक्त ब्रह्म सुत्र के पदों द्वारा भी कहा गया है पांच महाभूत एहंकार बुद्धी और मुल प्रकृती भी तथा दस इंद्रियां एक मन और पांच इंद्रियों के विशय अर्था शब्द इसपर्ष रूप रस और गंद तथा इच्छा द्वेश, सुख, दुख, स्थूल, देहका, पिंड चेतना और घृती इस प्रकार विकारों के सहित यह शेत्र संचेप में कहा गया है श्रिष्टता के अभिमान का अभाव, दंभाचरन का अभाव, किसी भी प्रानी को किसी प्रकार भी नौ सताना, शमा भाव, मन वानी, आदी की सरलता, श्रधा, भक्ती सहित, गुरू की सेवा, बाहर भीतर की शुद्धी, अंतकरन की इस्थिता और मन, इंद्रियों सहित, शरीर का निरवा, इस लोक और परलोक के संपुन भोगों में आसकती का अभाव, और अहंकार का भी अभाव, जन में मिर्त्युजरा और रोग, आदी में दुख और दोशों का बार-बार विचार करना, पूत्र, इस्तरी, धन और घर, आदी में आसकती का अभाव, ममता का अध्यात्म ग्यान में नित्य इस्थिति और तत्य ग्यान के अर्थ रूप परमात्मा को ही देखना यह सब ग्यान है और जो इससे विपरित है वो अग्यान है ऐसा कहा है जो जानने योगी है तत्य जिसको जानकर मनुश परमानंद को प्राप्त होता है उसको भली भाती कहूंगा वो अनादी वाला परम ब्रम न सत्य ही कहा जाता है न असत्य ही वो सब और हात पैर वाला, सब और नेत्र सिर और मुख वाला तथा सब और कान वाला है क्योंकि वो संसार में सब को व्याप्त करके इस्थित है, वो संपोर्न इंद्रियों के विश्यों को जानने वाला है, परं वो चराचर सब भोतों के बाहर भीतर परिपोन है और चर अचर भी वही है और वो सुक्ष्म होने से अविग्याई है तथा अती समीप में और दूसरे में भी इस्थित वही है। वह परमात्मा विभाग रहित एक रूप से आकाश के सद्रे से परिपोन होने पर भी चराचर संपोन भोतों में विभक्त सा इस्थित प्रतीत होता है तथा वह जानने योग परमात्मा विश्न रूप से भोतों को धारन पोशन करने वाला और रुद्र रूप से संघार करने वाला तथा ब्रह्म रूप से सबको उत्पन करने वाला है वह पर ब्रह्म जोतियों का भी जोति एवं माया से अत्यंत परे कहा जाता है वह परमात्मा बोध स्वरूप जानने के योग एवं तत्य ज्यान से प्राप्त करने योग है और सबके हिर्दय में विशे सुरूप से इस्थित है इस प्रकार शेत्र तथा ग्यान और जानने योग परमात्मा का सुरूप संशेब से कहा गया मेरा भक्त इसको तत्व से जानकर मेरे सुरूप को प्राप्त होता है प्रकृति और पुरुष इन दोनों को ही तु अनादी जान और राग दोशादी विकारों को तथा त्रिगुनात्मक संपुन पदार्थों को भी प्रकृति से ही उत्पन जान कार्य और करन को उत्पन करने में हेतु प्रकृति कही जाती और जीवात्मा सुक दुखों के भोगतापन में अर्थाद भोगने में हेतु कहा जाता है प्रकृति में इस्थित ही पुरुष, प्रकृति त्रिगुनात्मक पदार्थों को भोगता है और इन गुनों का संग ही इस जीवात्मा के अच्छी बोरी योनियों में जन्म लेने का कारण है इस देह में इस्थित या आत्मा वास्तव में परमात्मा ही है वह साक्षी होने से उपद्रस्टा और यथार्थ सम्मती देने वाला होने से अनुमंता, सबका धारन पोशन करने वाला होने से भरता, जीव रूप से भोगता, ब्रह्मा आदिकाभी स्वामी होने से परमेश्व वो सब प्रकार से कर्तव कर्म करता हुआ भी फिर नहीं जनमता उस परमात्मा को कितने ही मनुष्टो शुद्ध हुई सुक्ष्म बुद्धी से ध्यान के द्वारा हिर्दय में देखते हैं अन्य कितने ही ग्यान योग के द्वारा और दूसरे कितने ही कर्म योग के द्वारा देखते हैं अर्थात प्राप्त करते हैं परंतु इन से दूसरे अर्थात जो मंद बुद्धी वाले पुरुष हैं वे इस प्रकार नौ जानते हैं दूसरों से अर्थात तत्य के जानने वाले पुरुषों से सुन कर ही तद नुसार उपासना करते हैं और वे श्रवन प्राय पुरुष भी मृत्यू रूप संसार सागर को निसंदेह तर जाते हैं, ये अरजुन यावन मात्र जितने भी इस्थावर, जंगं, प्रानी, उत्पन्य होते हैं, उन सब को तुशेत्र और छेत्रग्य के सन्योग से ही उत्पन्य जान, जो पुरुष नश्ट होते हुए, सब चराचर भूतों में परमेश्वर को नाश रहित और संभाव से इस्थित देखता है, वही यथार्थ देखता है, क्योंकि जो पुरुष सब में संभाव से इस्थित परमेश्वर को समान देखता हुआ, अपने द्वारा अपने को नश जिस चन यह पुरुष भूतों के पृतक पृतक भाव को एक परमात्मा में ही इस्थित था उस परमात्मा से ही संपोन भूतों का विस्तार देखता है उसी चन वो सचिदा नंदगन प्रमको प्राप्त हो जाता है हे अरजुन अनादी होने से और निर्गुन होने से यह अविनाशी परमात्मा शरीर में इस्थित होने पर भी वास्ताव में नो तो कुछ करता है और नो लिप्त ही होता है जिस प्रकार सरवर्त व्याप्त आकाश सुक्ष्म होने के कारण लिप्त नहीं होता वैसे ही देह में सरवर्त इस्थित आत्मा निर्गुन होने के कारण देह के गुनों से लिप्त नहीं होता हे अर्जुन जिस प्रकार एक ही सूरी इस संपोन ब्रह्मांड को प्रकाशित करता है उसी प्रकार एक ही आत्मा संपोन शेत्र को प्रकाशित करता है इस प्रकार शेत्र और शेत्रग्य के भेद को तथा काड़ी सहित प्रकृति से मुक्त होने को जो पुरुष ज्यान नित्र द्वारा तत्व से जानते हैं वे महतमाजन परम ब्रह्म परमात्मा को प्राप्त हो जिसको जानकर सब मुनिजन इस संसार से मुक्त होकर परम सिद्धी को प्राप्त हो गये हैं इस ज्ञान को आश्रय करके अर्थाध धारन करके मेरे स्वरूप को प्राप्त हुए पुरुष श्रिष्टी के आदी में पुना उत्पन नहीं होते और प्रलाइकाल में भी व्याकुल नहीं होते हे अर्जुन मेरी महत ब्रह्म रूप मूल प्रकृती संपोन भूतों की योनी है अर्थाध गर्भाधान का इस्थान है और मैं इस योनी में चेतन समुदाय रूप गर्भ को इस्थापन करता हूँ हे अर्जुन नाना प्रकार की सब योनीयों में जितनी मूड़्थाध जीवधारी प्राणी उत्पन होते हैं प्रकृती तो उन सब की गर्भधारन करने वाली माता है और मैं बीज को इस्थापन करने वाला पिता हूँ हे अरजुन सत्य गुन रजो गुन और तमो गुन ये प्रकृति से उत्पन तीनो गुन अविनाशी जीवात्मा को शरीर में बांधते हैं हे निश्पाप उन तीनो गुनों में सत्य गुन तो निर्मल होने के कारण प्रकाश करने वाला और विकार रहित है वो मुख के संबंद से और ज्ञान के संबंद से अर्थात उसके अभिमान से बांधता है हे अर्जुन राग रूप रजोगुन को कामना और आसकती से उत्पन जान वो इस जिवात्मा को कर्मों के और उनके फल के संबंद से बांधता है हे अर्जुन, सब देहा भीमानियों को मोहित करने वाले तमोगुन को तो अज्ञान से उत्पन जान वो इस जिवात्मा को प्रमाद, आलस और निंद्रा के द्वारा बांधता है हे अर्जुन सत्गुन सुख में लगता है और रजोगुन कर्म में तथा तमोगुन तो ग्यान को ढखकर प्रमाद में ही लगाता है हे अर्जुन रजोगुन और तमोगुन को दबाकर सत्गुन, सत्गुन को तमोगुन को दबाकर रजोगुन, वैसे ही सत्गुन और रजोगुन को दबाकर तमोगुन होता है, अर्थात बढ़ता है, जिस समय इस देह में तथा अंताकरन और इंद्रियों में चेतनता और वेक शक्ति उत्पन होती है उस समय ऐसा जानना चाहिए कि सत्व गुन बढ़ा है हे अर्जुन रजोगुन के बढ़ने पर लोग प्रवर्ति स्वार्थ बुद्धी से कर्मों का सकाम भौ से आरंब और शान्ती और विशायोगों की लाल सा ये सब उत्पन्न होते हैं हे अर्थात वर्थ चेष्टा और निंद्रादी अंतकरन की मोहनी वृत्धियां ये सब ही उत्पन्न होते हैं जब यह मनुष सत्य गुन की वृत्धी में मृत्यू को प्राप्त होता है तब तो उत्तम कर्म करने वालों के निर्मल दिवी स्वरगादी लोकों को प्राप्त हो कर्मों की आसकती वाले मनुश्यों में उत्पन होता है तथा तमोगुन के बढ़ने पर मरा हुआ मनुश्य कीट पशु आदी मूढ योनियों में उत्पन होता है। सत्य गुन में इस्थित पुरुष स्वरगादी उच्य लोकों को जाते हैं रजो गुन में इस्थित राजस पुरुष मध्य में अर्थात मनुश्य लोक में ही रहते हैं और तमोगुन के काड़ी रूप निंद्रा प्रमाद और आलस आदी में इस्थित तामस पुरुष प्रमानंद को प्राप्त होता है। इन तीनों गुनों से अतीत पुरुष किन किन लक्षनों से युक्त होता है और किस प्रकार के आचरनों वाला होता है तथा हे प्रभु मनुष्य किस उपाय से इन तीनों गुनों से अतीत होता है। श्री भगवान बोले है अर्जुन जो पुरुत सत्य गुन के कारी रूप प्रकाश को और अजो गुन के कारी रूप प्रविर्ती को तथा तमो गुन के कारी रूप मोख को भी नो तो प्रविर्त होने पर उनसे द्वेश करता और नो निवरित होने पर उनकी आकांग्शा कर जो साक्षि के सद्रिस इस्थित हुआ गुनों के द्वारा विचलित नहीं किया जा सकता और गुण ही गुनों में बरतते हैं ऐसा समझता हुआ जो सची दानंद गन परमातमा में एकी भव से इस्थित रहता है एवं उस इस्तिती से कभी विचलित नहीं होता जो निरंतर आत्म भाव में इस्तित दुख सुख को समान समझने वाला मिट्टी पत्थर और स्वर्न में समान भाव वाला ग्यानी प्रिये तथा प्रिये को एक सा मानने वाला और अपनी निंदा इस्तिती में भी समान भाव व और जो पुरुस अव्य अभिचारी भक्ती योग के द्वारा मुझको निरंतर भजता है वो भी इन तीनों गुनों को भली भाती नांग कर सचिदानंद गन ब्रह्म को प्राप्त होने के लिए योग्य बन जाता है क्योंकि इस अविनाशी परम ब्रह्म का और अम्रित का तथ भगवान बोले आदी पुरुष परमिश्वरूप मूल वाले और ब्रह्म रूप मुख्य शाखा वाले जिस संसार रूप पीपल के व्रिक्ष को अविनाशी कहते हैं तथा वेद जिसके पत्ते कहे गए हैं उस संसार रूप व्रिक्ष को जो पुरुष मूल सहित तत्य से जानता है वो वेद के तातपर को जानने वाला है उस संसार रूप की तीनों गुनों रूप जल के द्वारा बढ़ी वी इवं विशय भोग रूप कपोलों वाली देव मनुश और त्रियक आदी योनी रूप शाखाएं नीचे और उपर सरवर्त फैली हुई है तथा विश्च लोक में कर्मों के अनुसार बांधने वाली अहनता ममता और वासना रूप जरे भी नीचे और उपर सभी लोकों में व्याप्त हो रही है इस संसार विश्च का स्वरूप जैसा कहा है वैसा यहां विचार काल में नहीं पाया जाता क्योंकि नो तो इसका आदी है और न अन्त है तथा न इसकी अच्छी प्रकार से इस्थिती ही है इसलिए इस अहनता ममता और वासना रूप अती द्रिध मूलों वाले संसार रूप पीपल के विश्च को द्रिध वैरागी रूप सस्त्र द्वारा काट कर उसके पश्चात उस परम पद रूप से इस पुरातन संसार व्रिक्ष की प्रवर्ति विस्तार को प्राप्त हुई है उसी आधी पुरुष नारायन के मैं शरन हूँ इस प्रकार द्रिध निश्चाय करके उस परमेश्वर का मनन और नीदी ध्यासन करना चाहिए जिसका मान और मोह नश्ठ हो गया है जिन्होंने आसकती रूप दोश को जीत लिया है जिनकी परमात्मा के सो रूप में नित इस्थिती है और जिनकी कामनाए पुर्ण रूप से नश्ठ हो गई है वे सुख दुख नामक द्वंदो से विमुक्त ज्यानी जन उस अविनाशी परमपद को प्राप्त होते हैं जिस परमपद क प्राप्त होकर मनुश्री लोट कर संसार में नहीं आते उस स्वयम प्रकाश परमपद को न सुरी प्रकाशित कर सकता है न चंद्रमा और न अगनी ही वही मेरा परमधाम है इस देह में यह सनातन जिवात्मा मेरा ही अंश है और वही इन प्रकृती में इस्थित मन और पर्शन करता है बायु गंद के स्थान से गंद को जैसे ग्रहन करके ले जाता है वैसे ही देहा दिका स्वामी जीवात्मा भी जिस शरीर का त्याग करता है उससे इन मन सहित इंद्रियों को ग्रहन करके फिर जिस शरीर को प्राप्त होता है उसमें जाता है यह जीवात्मा इस्त्रोत, चक्छु और तच्टक सकों ततरसना, घ्रान और मन को आश्राय करके अर्थात इन सब के साहाडे से ही विष्यों का सेवन करता है शरीर को छोड़ कर जाते वे को अत्वा शरीर में इस्थित वे को अत्वा विश्यों को भोगते वे को इस प्रकारतीनों गुनों से युक्त हुए को भी अग्यानी जन नहीं जानते केवल ग्यान रूप मनितरों वाले विवेक शिल ग्यानी ही तत्व से जानते हैं यतन करने वाले योगी जन भी अपने हिर्दय में इस्थित इन आत्मा को तत्य से जानते हैं किन्तु जिन्होंने अपने अंतह करन को शुद्ध नहीं किया है ऐसे अज्यानी जन तो यतन करते रहने पर भी इस आत्मा को नहीं जानते हैं सुरी में इस्थित जो तेज संपूर्ण जगत को प्रकाशित करता है तथा जो तेज चंद्रमा में है और जो अगनी में है उसको तू मेरा ही तेज जान और मैं ही पृत्वी में प्रवेश करके अपनी शक्ती से सब भूतों को धारन करता हूँ और रस्वरूप अर्थात अमरित मैं चंद्रमा होकर संपूर्ण और शद्यों को अर्थात वनस्पतियों को पुष्ट करता हूँ मैं ही सप्रानियों के शरीर में इस्थित रहने वाला प्रान और अपान से सन्युक्त वैश्वा नर अगनी रूप होकर चार प्रकार के अन को पचाता हूँ मैं ही सब प्रानियों के हिरदय में अंतर्यामी रूप से इस्थित हूँ तथा मुझसे ही इस्मृती ग्यान और अपोहन होता है और सब वेदों द्वारा मैं ही जानने के योग्य हूँ तथा वेदांत का करता और वेदों को जानने वाला भी मैं ही हूँ इस संसार में नाशवान और अविनाशी भी ये दो प्रकार के पुरुष हैं इन में संपूर्ण भूत प्रानियों के शरीर तो नाशवान और जिवात्मा अविनाशी कहा जाता है इन दोनों से उत्तम पुरुष तो अन्य ही है जो तीनों लोकों में प्रवेश करके सबका धारन पोशन करता है एवं अविनाशी परमेश्वर और परमात्मा इस प्रकार कहा गया है क्योंकि मैं नाशवान जरवर्ग शत्र से तो सर्वथा अतीत हूँ और अविनाशी जीवात्मा से भी उत्तम हूँ इसलिए लोक में और वेद में भी पुरुष तम नाम से प्रसिद हूँ भारत जो ग्यानी पुरुष मुझ को इस प्रकार तत्य से पुरुष उत्तम जानता है वो सर्वग ये पुरुष सब प्रकार से निरंतर मुझवासुदे परमेश्वर को ही भजता है हे निश्पाप अरजुन इस प्रकारिया अती रहसी युक्त गोपनिये शास्त्र मेरे द्वारा कहा गया इसको तत्य से जानकर मनुष्च ग्यानवान और कृतार्थ हो जाता है श्रीमत भागवत गीता अध्याए सोला देवा सुर संपद विभाग योग बोला श्री भगवान बोले भाय का सर्था अभाव अंतकरन की पोड निर्मलता तत्य ग्यान के लिए ध्यान योग में निरंतर द्रिध इस्तिती और सात्य की दान इंद्रियों का दमन भगवान देवता और गुरुजनों की पूजा तथा अगनी होत्र आदी उत्तम कर्मों का आ बन, बन वानी और शरिर से किसी प्रकार भी किसी को कस्ट न देना, यथार्त और प्रिये भाशन, अपना अपकार करने वाले पर भी कुरोद का न होना, कर्मों में कर्तापन के अभिमान का त्याग, अंतकर उपरती अर्थात चितकी चंचलता का अभव किसी की भी सब भूत प्रानियों में हेतु रहित दया। इंद्रियों का विश्यों के साथ सन्योग होने पर भी उनमें आसकती का न होना। दंब, घमांड और अभिमां तथा क्रोध, कठोड़ता और अज्यान भी ये सब आसुरी संपदा को लेकर उत्पन हुए पुरुष के लक्षन है। देवी प्रकृती वाला तो विस्तार पुर्वक कहा गया, अब तुँ आसुरी प्रकृती वाले मनुष समुदाय को भी विस्तार पुर्वक मुझसे सुन। आसुर सुभाव वाले मनुष प्रवृती और निवृती इन दोनों को ही नहीं जानते। इसलिए उनमें न तो बाहर भीतर की शुद्धी है, न श्रेष्ट आच्रन है और न सत्य भाशन ही है। वे आसुरी प्रकृती वाले मनुष कहा करते हैं कि जगत आश्रे रहित सर्व था, असत्य और बिना इस्वर के अपने आप केवल इस्तरी पुरुष के सन्योग से उत्पन है, अतेव केवल काम ही इसका कारण है, इसके सिवा और क्या है, इस मिथ्या ज्यान को अब लंब कर के जिनका स्वभाव नष्ठ हो गया है तथा जिनकी बुद्धी मन्द है, वे सबका अपकार करने वाले क्रोड कर्मी मनुष केवल जगत के नाश के लिए ही समर्थ होते हैं, वे दंब, मान और मद से युक्त मनुष, किसी प्रकार भी पोड़ न होने वाली कामनाओं का कर अज्ञान से मित्या सिध्धानतों को ग्रहन करके और भ्रष्ट आचारनों को धारन करके संसार में विचरते हैं, तथा वे मृत्यू परयंतर रहने वाली असंख चिंता, आश्रा लेने वाले विशय भोगों के भोगने में तत्पर रहने वाले और इतना ही सुख है इस होते हैं, वे आशा की सैकरों फांसियों से बंदे वे मनुष काम क्रोध के परायन होकर विशय भोगों के लिए अन्याय पूरवक धनादी पदार्थों का संग्रह करने की चेश्टा करते हैं, वे सोचा करते हैं कि मैंने आज यह प्राप्त कर लिया है और अब इस मनुरत को प्राप्त कर लूँगा, मेरे पास यह इतनी और फिर भी यह हो जाएगा, वो शत्रु मेरे द्वारा मारा गया और उन दूसरे शत्रों को भी मैं मार डालूँगा है, मैं इश्वर हूँ, इस स्वर को भोगने वाला हूँ, मैं सब सिध्यों से युक्त हूँ और बलवान त अनेक प्रकार से भ्रमित चितवाले, मोह रूप जाल से समावरित और विशय भोगों में अत्यंत आसत आसूर लोग महान और पवित्र नर्क में गिरते हैं, वे अपने आपको ही श्रेष्ट मानने वाले घमंडी पुरुष, धन और मान के मत से युक्त होकर केवल नाम मातर के युगों द्वारा पाखंड से शास्त्र विधी रहित यजन करते हैं, वे अंकार, बल, घमंड, कामना और क्रोधादी के परायन और दूसरों की निंदा करने वाले पुरुष, अपने और दूसरों के शरीर में इस्थित मुझ अंतर्यामी से द्वेश करने वाले होते है उन दूसरों करने वाले पापा-चारी और क्रोर करमी नराधमों को मैं संसार में बार-बार आसुरी योनियों में ही डालता हूँ, है अर्जुन वे मूड मुझ को न प्राप्त होकर ही जन्म जन्म में आसुरी योनि को प्राप्त होते हैं, फिर उससे भी अतिनीच गती को ह प्राप्त होते हैं अर्थात घोर नरक में पड़ते हैं काम क्रोध तथा लोग ये तीन प्रकार के नरक के द्वार आत्मा का नाश करने वाले अर्थात उसको अधोगती में ले जाने वाले हैं अतेव इन तीनों को त्याग देना चाहिए है अर्जुन इन तीनों नरक के से मुक्त पुरुष अपने कल्यान का आचरन करता है इससे वो परमगती को जाता है अर्थात मुझ को प्राप्त हो जाता है जो पुरुष शास्त्र विधी को त्याक कर अपनी इच्छा से मनमाना आचरन करता है वो ना सिद्धी को प्राप्त होता है ना परमगती को और ना श्रेमत भागवत गीता अध्याय सत्रा श्रद्धा त्रे विभाग योग अर्जुन बोले हे केशव जो मनुष शास्त्र विदी को त्याग कर श्रद्धा से युगत हुए देवादी का पूजन करते हैं उनकी स्थिती फिर कौन सी है? सात्विक की अत्वा राजसी किन्वा तामसी उसको तुम उस से सुन ये भारत सभी मनुष्यों की स्रद्धा उनके अंतर करन के अनुरूप होती है यह पुरुष श्रद्धा माय है इसलिए जो पुरुष जैसे श्रद्धा वाला है वो स्वैम भी वही है साथ्युक पूरुश देवों को पूझते हैं राजस पूरुश यक्ष और राक्षसों को तथा अनी जो तामस मनुश हैं वे प्रेत और भूत गनु को पूझते हैं जो मनुष्य शास्त्र विधी से रहित केवल मनह कल्पित घोर तप को तपते हैं तथा दंब और अहंकार से युक्त एवं कामना आ सकती और बल के अभिमान से भी जो शरीर रूप से इस्तित भूत समुदाय को और अंतह करन में इस्तित मुझ परमात्मा को भी क्रिश करने वाले हैं उन अज्यानियों को तुम आसुर सोभाव वाले जान भोजन भी सबको अपनी अपनी प्रकरती के अनुसार तीन प्रकार का प्रिये होता है और वैसे ही यगित तप और दान भी तीन तीन प्रकार के होते हैं उनके इस प्रिथक प्रिथक भेद को तुम मुझ से सुन आयू, बुद्धी, बल, आरोग, सुख और प्रिती को बढ़ाने वाले रस युक्त, चिकने और इस्थिर रहने वाले तथा सोभाव से ही मन को प्रिये ऐसे अहार अर्थात भोजन करने के पदार्थ सात्विक पुरुष को प्रिये होते हैं करवे, खटे, लावन, युक्त, बहुत गरम, तीखे, रूखे, दाकारक और दुख, चिंता, तथा रोगों को उत्पन करने वाले आहार अर्थात भोजन करने के पदार्थ राजस पुरुष को प्रिये होते हैं जो भोजन, अधपका, रसरहित, दुरगंध, युक्त, बासी और उचिस्ट है तथा जो अपवित्र भी है वो भोजन तामस पुरुष को प्रिये होता है जो शास्त्र विधी से नियत यगी करना ही करतवी है इस प्रकारमन को सामाधान करके फल नचाहने वाले पुरुषों द्वारा किया जाता है वो सात्तिक है परंतु हे अरजुन केवल दंभा चरन के लिए अत्वाफल को भी द्रिष्टी में रखकर जो यग किया जाता है उस यग को तुँ राजस जान, शास्त्र विधी से हीन, अंदान से रहित बिना मंत्रों के, बिना दक्षना के और बिना श्रद्धा के किये जाने वाले यग क मसियक कहते हैं, देविता, ब्राम्हन, गुरु और ज्यानी जनों का पूजन, पवित्रता, सरलता, ब्रामचारी और अहिंसा यह शरीर संबंधी तब कहा जाता है, जो उद्वेगना करने वाला प्रिये और हितकारक, एवं यथार्त भाशन है, तथा जो वेद शास्त्रों क पठन का एवं परमिश्वर के ना, जब का अभ्यास है, वही वानी संबंधी तब कहा जाता है, मन की प्रसंता, शांत भाव, भगवत चिंतन करने का स्वभाव, मन का निक्रह और अंतकरन के भावों की भलिभाती पवित्रता, इस प्रकारिया मन संबंधी तब कहा जाता है, फल को नचाहने वाले योगी पुरुशों द्वारा परमशद्धा से किये वे उस पुरवक्त तीन प्रकार के तब को सात्विक कहते हैं जो तब सत्कार, मान और पूजा के लिए तथा अनिकिसी स्वार्थ के लिए भी सुभाव से या पाखंड से किया जाता है वो अनिश्चित एवंशनिक फलवाला तब यहां राजस कहा जो तब मूढता पुरवक्त हट से मन, वानी और शरीर की पीरा के सहित अत्वा दूसरों का अनिश्ट करने के लिए किया जाता है वो तब तामस कहा गया है दान देना ही करतव यह है ऐसे भाव से जो दान, देश, तताकाल और पात्र के प्राप्त होने पर उपकार नो करने वाले के पृति दिया जाता है वो दान सात्विक कहा गया है किन्तु जो दान कर तता प्रति उपकार के प्रियोजन से अत्वा फल को दृष्टी में रखकर फिर दिया जाता है वो दान राजस कहा गया है जो दान बिना सतकार के अत्वा तिरसकार पुरवक आयोग की देश, काल में और कुपातर के प्रती दिया जाता है वो दान तामस कहा गया है ओम, तत, शत, ऐसे यत तीन प्रकार का सची दानंदगन ब्रह्म का नाम कहा है उसी से शृष्टी के आदी काल में ब्रह्म्हन और वेद तथा यग्यादी रची गए इसलिए वेद मंत्रों का उचारन करने वाले शृष्ट पुरूशों की शास्त्र विधी से नियत यग्य दान और तप रूप क्रियाएं सदा ओम इस प्रमात्मा के नाम को उचारन करके ही आरंब होती है तत अर्थात तत नाम से कहे जाने वाले प्रमात्मा का ही यह सब है सत इस प्रकार यह प्रमात्मा का नाम सत्य भाव में और शृष्ट भाव में प्रियोग किया जाता है तथा हे पार्थ उत्तम कर्म में भी सत शब्द का प्रियोग किया जाता है तथा यग्य तप और दान में जो इस्थिती है वो भी सत इस प्रकार कही जाती है और उस परमात्मा के लिए किया हुआ कर्म निश्चे पुर्वक सत ऐसे कहा जाता है हे अरजुन बिना श्रद्धा के किया हुआ हवन दिया हुआ दान एवं तपा हुआ तप और जो कुछ भी किया हुआ शुब कर्म है वह समस्त असत इस प्रकार कहा जाता है इसलिए वह न तो इस लोक में लावदायक है और न मरने के बाद ही श्रीमत भागवत गीता अध्याय अठारा मोक्ष सन्यास योग अरजुन बोले हे महाबाहो हे अंतर्यामी हे वासुदेव मैं सन्यास और त्याग के तत्य को प्रिथक प्रिथक जानना चाता हूँ श्री भगवान बोले कितने ही पंडित जन तो कामी करμों के त्याग को सन्यास तथा दूसरे विचार कुशल पुरुस सब करμों के फल को त्याग कहते हैं कई एक विद्वान ऐसा कहते हैं कि कर्म मात्र दोश यूप्त है इसलिए त्याग के योग्य है और दूसरे विद्वान यह कहते हैं कि यग्यदान और तप रूप कर्म त्यागने योग्य नहीं है हे पुरुश्रेस्ट अर्जुन, सन्यास और त्याग इन दोनों में से पहले त्याग के विशय में तुमेरा निश्चे सुन क्योंकि त्याग सात्विक, राजस और तामस भेद से तीन प्रकार का कहा गया है यग्य, दान और तप रूप कर्म त्याग करने के योग्य नहीं है बलकि वह तो अवश्य करतब्य है क्योंकि यग्य, दान और तप ये तीनों ही कर्म बुद्धिमान पुरुशों को पवित्र करने वाले हैं इसलिए हे पार्थ इन यग्यदान और तब रूप कर्मों को तथा और भी संपूर्ण करतव्य कर्मों को आसकती और फलों का त्याग करके अवश्य करना चाहिए यह मेरा निश्चे किया हुआ उत्तम मत परन्तु नियत कर्म का स्वरूप से त्याग करना उचित नहीं है इसल करतव्य कर्मों का त्याग कर दे तो वो ऐसा राजस त्याग करके त्याग के पल को किसी प्रकार भी नहीं पाता है अरजुन जो शास्त्र विहित कर्म करना करतव्य है इसी भाव से आसकती और फल का त्याग करके किया जाता है वही सात्रिक त्याग माना जाता है जो मनुष और कुशल कर्म से तो देश नहीं करता और कुशल कर्म में आसकत नहीं होता वो शुद्ध, सत्य गुंद से युक्त पुरुस, शंसारहित, बुद्धिमान और सच्चा त्यागी क्योंकि शरीर धारी किसी भी मनुश्य के द्वारा सम्पून्ता से सब कर्मों का त्याग किया जाना सक्के नहीं है इसलिए जो कर्म फल का त्यागी है वही त्यागी है यह कहा जाता है कर्म फल का त्याग नो करने वाले मनुश्यों के कर्मों का तो अच्छा बुरा और मिला हुआ ऐसे तीन प्रकार का फल मरने के पश्चात अवश्य होता है किन्तु कर्म फल का त्याग कर देने वाले मनुश्यों के कर्मों का फल किसी काल में भी नहीं होता हे महाबाहो संपूर्ण कर्मों की सिध्धी के ये पांच हे तू कर्मों का अंत करने के लिए उपए बतलाने वाले सांखिशास्त्र में कहे गए हैं उनको तु मुझसे भलिभाती जान इस विशाय में अर्थात कर्मों की सिध्धी में अधिश्ठान और करता तथा भिन-भिन प्रकार के करन एवम नाना प्रकार की अलग-अलग चेश्टा हैं और वैसे ही पांचवां हेतु दैव हैं मनुष, मन, वानी और शरीर से सास्त्रा नुकूल, अत्वा, विप्रीत जो कुछ भी कर्म करता है उसके ये पांचो कारण है परंतु ऐसा होने पर भी जो मनुष असुद्ध बुद्धी होने के कारण उस विशाय में यानि कर्मों के होने में केवल शुद्ध स्वरूप आत् यानि यथार्थ नहीं समझता जिस पुरुष के अंता करण में मैं करता हूँ ऐसा भव नहीं है तता जिसकी बुद्धी संसारिक पदार्थों में और कर्मों में लिपाई मान नहीं होती वो पुरुष इन सब लोकों को मार कर भी वास्तब में न तो मरता है और न पाप से बंधता है ग्याता ग्यान और गे ये तीन प्रकार की कर्म प्रेरना है और करता करन तथा क्रिया ये तीन प्रकार का कर्म संग्रह है गुनों की संख्या करने वाले शास्त्र में ग्यान और कर्म तथा करता गुनों के भेद से तीन तीन प्रकार के ही कहे गए हैं उनको भी त संभाव से इस्थित देखता है उस ग्यान को तो तू सात्विक जान किन्तु जो ग्यान अर्थात जिस ग्यान के द्वारा मनुस्य संपूर्ण भूतों में भिन-भिन प्रकार के नाना भावों को अलग-अलग जानता है उस ग्यान को तू राजस जान परंतु जो ग्यान एक क चास्त्रविधी से नियत किया हुआ और करतापन के अभिमान से रहित हो तथा फल न चाहने वाले पुरुष द्वारा बिना रागद्वेश के किया गया हो वह सातिक कहा जाता है परन्तु जो कर्म बहुत परिश्रम से युक्त होता है तथा भोगों को चाहने वाले पुरुष द्वारा किया जाता है, वो कर्म राजस कहा गया है, जो कर्म, परिनाम, हानी, हिंसा और सामर्थ को न विचार कर केवल अज्यान से आरंब किया जाता है, वो तामस कहा जाता है, जो कर्ता, संग रहित, अहंकार के वचन्नों बोलने वाला धैरी और उत्सा से युक् उकादी विकारों से रहित है वह सात्रिक कहा जाता है जो करता आसकती से युक्त कर्मों के फल को चाहने वाला और लोभी है तथा दूसरों को कष्ट देने के सुभाव वाला अशुद्धा चारी और हर्श सोक से लिपत है वो राजस कहा गया है जो करता अयुक्त सिक्षा से गमंडी, धूर्ट और दूसरों की जीविका कानाश करने वाला तता शोक करने वाला आलसी और दिर्ग सुत्री है वो तामस कहा जाता है हे धननजय अब तूं बुद्धी का और गृती का भी गुनों के अनुसार तीन प्रकर का भेद मेरे द्वारा संपूर्टया से विभाग पुर्वक कहा जाने वाला सुन हे पार्थ जो बुद्धी प्रवर्ती मार्ग और निवर्ती मार्ग को कर्तवी और अकर्तवी को भाई और अभाई को तथा बंधन और मोक्ष को यथार्थ जानती है वो बुद्धी सात्विक है हे पार्थ मनुष जिस बुद्धी के द्वारा धर्म और अधर्म को तथा कर्तव्य और अकर्तव्य को भी यथार्थ नहीं जानता वो बुद्धी राजसी है हे अर्जुन जो तमोगुन से घिरी हुई बुद्धी अधर्म को भी या धर्म है ऐसा मान लेती है तथा इसी प्रकार अनिसंपोन पदार्थों को भी विपरीत मान लेती है वो बुद्धी तामसी है हे पार्थ जिस अव्य भिचारिनी धारन शक्ति से मनुष ध्यान योग के द्वारा मन, प्रान और इंद्रियों की क्रियां को धारन करता है वो गृति सात्विकी है परंतु हे प्रिथापुत अर्जुन फल की इच्छा वाला मनुष जिस धारनशक्ति के द्वारा अत्यंत आशक्ति से धर्म अर्थ और कामों को धारन करता है वो धारनशक्ति राजसी है हे पार्थ दूष्ट बुद्धी वाला मनुष जिस धारण शक्ति के द्वारा निद्रा, भय, चिंता और दुख को तथा उनमत्ता को भी नहीं छोड़ता अर्था धारण किये रहता है वो धारण शक्ति ताम हे भरत श्रिष्ट अब तीन प्रकार के सुख को भी तुम मुझ से सुन जिस सुख में साधक मनुष भजहन ध्यान और सेवादी के अभ्याद से रमन करता है और जिससे दुखों के अंत को प्राप्त हो जाता है ऐसा जो सुख है वो आरंब काल में यद्यपी विश के तोले प्रतीत होता है परंतु परिनाम में अम्रित के तोले इसलिए व परमात्म विष्यक बुधी के प्रसाद से उत्पन होने वाला सुख सात्विक कहा गया है जो सुख विशय और इंद्रियों के सन्योग से होता है वो पहले भोग काल में अम्रित के तुल्य प्रतीत होने पर भी परिनाम में विष्य के तुल्य है इसलिए वो सुख राजस कहा गया है जो सुख भोक काल में तथा परिनाम में भी आत्मा को मोहित करने वाला है वो निद्रा, आलश से और प्रमाद से उत्पन सुख तामस कहा गया है पृत्वी में या आकाश में अत्वा देवताओं में तथा इसके सिवा और कहीं भी ऐसा कोई भी तत्त नहीं है जो प्रकृति से उत्पन इन तीनों गुनों से रहित हो है परमतप, ब्राम्हन, शत्रिये और वैश्यों के तथा शुद्रों के कर्म, सोभाव से उत्पन, गुनों दुआरा विभक्त किये गए हैं अंतह करन का निग्रह करना, इंद्रियों का दमन करना, धर्म पालन के लिए कस्ट सहना, बाहर भीतर से शुद्ध रहना, दूसरों के अपराधों को शमा करना, मन, इंद्रिये और शरीर को सरल रखना, वेद, शास्त्र, इस्वर और परलोक आदी में शुद्धा रखना, शुद्ध में नवभागना, दान देना और स्वाभिमान ये सब के सभी शत्रिय के स्वभाविक कर्म हैं। अच्छी प्रकार आच्रन किये हुए दूसरे के धर्म से गुन रहित भी अपना धर्म क्योंकि स्वभाव से नियत किये हुए स्वधर्म रूप कर्म को करता हुआ मनुष पाप को प्राप्त नहीं होता। अतेव हे कुंती पुत्र दोश युक्त होने पर भी सहज कर्म को नहीं त्याग ना चाहिए क्योंकि दूएं से अगनी की भाती सभी कर्म किसी न किसी दोश से युक्त होते हैं। अतरवत्र आशक्ती रहित बुद्धी वाला इस्प्रिहा रहित और जीते वे अंतकरन वाला पुरुष सांक योग के द्वारा उस परम नैश कर्म सिध्धी को प्राप्त होते हैं। उस नैश कर्म सिध्धी को जिस प्रकार से प्राप्त होकर मनुष ब्रह्म को प्राप्त होता है उस प्रकार को हे कुंती पुत्र तू संचेप में ही मुझसे समझ। विशुद बुद्धी से युक्त तथा हलका सात्विक और नियमित भोजन करने वाला शब्दादी विश्यों का त्याग करके एकांत और शुद देश का सेवन करने वाला सात्विक धारन शक्ती के द्वारा अंतकरन और इंद्रियों का सन्यम करके मन वानी और शरीर को वश और परिग्रह का त्याग करके निरंतर ध्यान योग के परायन रहने वाला ममता रहित और शांती योग्त पुरु सचिदानंद घन ब्रह्म में अभिन भव से इस्तित होने का पात्र होता है फिर वो सचिदानंद घन ब्रह्म में एकी भव से इस्तित प्रसन मन वाला योगी नो तो किसी के लिए शोक करता है और नो किसी की आकांशा ही करता है ऐसा समस्त प्रानियों में समभव वाला योगी मेरी पराभक्ति को प्राप्त हो जाता है उस पराभक्ती के द्वारा वो मुझे परमात्मा को मैं जो हूँ और जितना हूँ ठीक वैसा का वैसा तत्यु से जान लेता है तथा उस भक्ती से मुझे को तत्यु से जान कर तत्काल ही मुझे में प्रविष्ट हो जाता है मेरे परायन हुआ कर्म योगी तो संपूर्ण कर्मों को सदा करता हुआ भी मेरी कर्पा से सनातन अविनाशी परमपद को प्राप्त हो जाता है सब कर्मों को मन से मुझ में अरपन करके तथा सम बुद्धी रूप योग को अवलंबन करके मेरे परायन और निरंतर मुझ में चितवाला हो उपियुक्त प्रकार से मुझ में चितवाला होकर तुँ मेरी कृपा से समस्त संकटों को अनायास ही पार कर जाएगा और यदि अहंकार के कारण मेरे वचनों को न सुनेगा तो नश्ट हो जाएगा अर्थात परमार्थ से भरष्ट हो जाएगा जो तुँ अहंकार का आश्रा लेकर यह मान रहा है कि मैं युद्ध नहीं करूंगा तो तेरा यह निश्चे मिथ्या है क्योंकि तेरा स्वभाव तुझे जवर्दस्ती युद्ध में लगा देगा हे कुंती पुत्र जिस कर्म को तुमो के कारण करना नहीं चाहता उसको भी अपने पुर्विकृत स्वभाविक कर्म से बंधा हुआ परवश होकर करेगा हे अर्जुन शरीर रूप यंत्र में आरूड हुए संपूर्ण प्रानियों को अंतर्यामी परमेस्वर अपनी माया से उनके कर्मों के अनुसार भ्रह्मन कराता हुआ सब प्रानियों के रिदय में इस्थित हैं हे भारत तू सब प्रकार से उस परमेस्वर की ही शरन में जा उस परमात्मा की किरपा से ही तू परम शांती को तथा सनातन परमधान को प्राप्त होगा इस प्रकार्य गोपनिये से भी अती गोपनिये ग्यान मैंने तुमसे कह दिया अब तुम इस रहसी युक्त ग्यान को पौर्ण तया भली भाती विचार कर जैसे चाहता है वैसा ही कर संपोर्ण गोपनियों से अति गोपनी, मेरे परम रहस्युक्त वचन को तू फिर भी सुन, तू मेरा अतिशे प्रिये है, इससे यह परम हितकारक वचन मैं तुमसे कहूंगा हे अरजुन, तु मुझे में मन वाला हो, मेरा भक्त बन, मेरा पूजन करने वाला हो और मुझे को प्रनाम कर, ऐसा करने से तु मुझे ही प्राप्त होगा, या मैं तुझ से सत्य प्रतिग्गी करता, क्योंकि तु मेरा अत्यंत प्रिये है, संपूर्ण धर्मों को अर्था मुक्त कर दूंगा तू शोक मत कर तुझे यह गीता रूप रहस मैं उपदेश किसी भी काल में नो तो तप रहित मनुष्य से कहना चाहिए न भक्ती रहित से और न बिना सुनने की इच्छा वाले से ही कहना चाहिए तथा जो मुझ में दोश दृष्टी रखता है उससे तो कभी भी नहीं कहना चाहिए जो पुरुष मुझ में परम प्रेम करके इस परम रहस युक्त गीता शास्त्र को मेरे भक्तों में कहेगा वो मुझ को ही प्राप्त होगा इसमें कोई संदेह नहीं है उससे बढ़कर मेरा प्रिये कारी करने वाला मनुश्यों में कोई भी नहीं है तथा पृत्वी भर में उससे बढ़कर मेरा प्रिये दूसरा कोई भविश्य में होगा भी नहीं जो पुरुष इस धर्म में हम दोनों के समवाद रूप गीता शास्त्र को पड़ उसके द्वारा भी मैं ग्यान यग से पूजित होंगा ऐसा मेरा मत है जो मनुष स्रधा युक्त और दोश द्रिष्टी से रहित होकर इस गीता शास्त्र का श्रवन भी करेगा वो भी पापों से मुक्त होकर उत्तम कर्म करने वालों के श्रेष्ट लोकों को प्राप्त होगा हे पार्थ क्या इस गीता शास्त्र को तुने एक आग्रिचित से श्रवन किया और हे धनन जाए क्या तेरा अग्यान जनित मोह नस्ठ हो गया अरजुन बोले हे अच्जित आपकी क्रपा से मे प्रकार मैंने श्रिवासु देव के और महत्मा अरजुन के इस अद्भुत रहस्य युक्त रोमान चकारक संबाद को सुना श्री व्यास जी की क्रपा से दिव द्रिश्टी पाकर मैंने इस परम गोपनिय योग को अरजुन के प्रती कहते हुए स्वायम योगेस्वर श्री कृष्ण से प्रतक्ष सुना है हे राजन भगवान श्री कृष्ण और अरजुन के इस रहस्य युक्त कल्यान कारक और अद्भुत संबाद को पुना-पुना इस्मरन करके मैं बार-बार हर्शित हो रहा हूं हे राजन श्री हरी के उस अत्यंत विलक्षन रूप को भ श्री होता है और मैं बार-बार हर्शित हो रहा है राजन जहां योगेश्वर भगवान श्री और जहां गांडीव धनुषधारी अर्जुन है वहीं परश्री विजय विभूती और अचल नीती है ऐसा मेरा मत्राइब